जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? SHAKTI Batch के अंदर आप सभी का स्वागत है। आज हम motion in plane discuss करने जा रहे हैं बच्चों, जो कि मोशन इन 2D है, जिसके अंदर वेक्टर की चर्चा, circular motion की चर्चा और थोड़ा बहुत projectile की चर्चा हम लोग करेंगे और उसी से जुड़े प्रीवियस ईयर NDA के अंदर जो क्वेश्चंस आए हैं वो डिस्कस करेंगे। खूब सारे क्वेश्चन है हमेशा की तरह, है ना। तो ये एक पावर पैक्ड सेशन रहेगा जिसमें क्वेश्चन से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बच्चों, ठीक है। इस लेक्चर के खत्म होने के बाद आप इस लेक्चर के नोट्स को, पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं PhysicsWallah App से। आपने प्ले स्टोर से PhysicsWallah App डाउनलोड करनी है। उसके बाद आपने बैचेस सेक्शन के अंदर जाना है और SHAKTI Batch को सब्सक्राइब कर लेना है। Buy NOW का बटन आएगा, उस पर क्लिक करना है, पैसा कोई नहीं लगेगा, zero zero point zero zero rupees इतना लगेगा बस, ठीक है ना। तो वो पे करने के बाद, यानी कुछ भी नहीं पे करने के बाद आपको वो बैच सब्सक्राइब हो जाएगा free of cost. उसके बाद आप क्लासरूम सेक्शन के अंदर जाएंगे तो फिजिक्स के अंदर आज की डेट के नीचे जो क्लास, क्लास बनी हुई है उसके नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग हमारे नोट्स जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं आज के इस कक्षा के। तो स्टार्ट करें पढ़ने वाले। सबसे पहले हम vectors, और वेक्टर से थोड़ा सा आप पहले भी मुझे लगता है परिचित होंगे। जो बच्चे ट्वेल्थ पढ़ रहे हैं यानी मैथमेटिक्स उनके पास है, उन्होंने vectors की चर्चा थोड़ी बहुत की होगी, लेकिन मैं भी आपके साथ कुछ फिजिक्स से रिलेटेड मुख्य मुख्य चर्चा करना चाहता हूं vectors के बारे में। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हम लोग। circular motion से पहले हम लोग वेक्टर की बातें कर लेते हैं। देखो बच्चों, कोई भी वेक्टर होता है तो उसके पास दो चीजें होती है, एक होता है उसका मैग्नीट्यूड, दूसरा होता है डायरेक्शन, है ना। जानते हैं ना आप इस बात को। वेक्टर के पास दो चीजें होती हैं, एक मैग्नीट्यूड, एक मैग्नीट्यूड, दूसरा डायरेक्शन, दूसरा डायरेक्शन। वेक्टर को दिखाने का सबसे अच्छा तरीका है एक एरो बना दो, ठीक है ना, एक एरो बना दो, एक एरो बना दो। एक एरो से एक वेक्टर को रिप्रेजेंट किया जा सकता है। जितनी लंबी लेंथ एरो की होगी, ध्यान से सुनना भाई मेरी बात, जितनी लंबी लेंथ एरो की होगी उतना ज्यादा मैग्नीट्यूड होगा। अगर एरो को मैंने छोटा बनाया, अगर एरो को मैंने छोटा बनाया, समझ लो वेक्टर का मैग्नीट्यूड कम है, समझ लो वेक्टर का मैग्नीट्यूड कम है। जैसे एग्जांपल लेता हूं कि मान लीजिए कि ये कोई फोर्स है F1 जो कि 10 न्यूटन की है, तो ये वाली जो फोर्स होगी ये इसका आधा लेंथ लगभग बन रहा है ना, ये इसका आधा लेंथ लगभग बन रहा है, तो ये जो फोर्स F2 होगी वो कितनी होगी, वो 5 न्यूटन की होगी। तो इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन की जाती है खाली वेक्टर की। जितना वेक्टर का लेंथ होगा, जितना वेक्टर का लेंथ होगा उतना ही वेक्टर का मैग्नीट्यूड होगा, ठीक है ना। तो मैग्नीट्यूड का मतलब क्या हो गया, length, length of the arrow, है ना। और वेक्टर को एक एरो से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। क्यों एरो से? एरो ही क्यों? क्योंकि एरो एक डायरेक्शन भी देता है अपने को, है ना। उसकी लंबाई जो होगी वो मैग्नीट्यूड देगा, और जो, और जो वो जिस तरफ पॉइंट कर रहा होगा, है ना, पॉइंटिंग टुवर्ड्स, पॉइंटिंग टुवर्ड्स, तो वो क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी डायरेक्शन। जैसे इस टाइम पर ये पॉइंट कहां कर रहा है, इस टाइम पर ये आई कैप और जे कैप यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के एक प्लेन में बैठा हुआ है ना। यहां कहीं, यहां कहीं एक्स एक्सिस होगी और यहां कहीं वाई एक्सिस होगी, तो ये कहीं बीच में किसी पॉइंट को किसी पॉइंट की तरफ पॉइंट कर रहा है, पॉइंटिंग वेक्टर बोलते हैं इसको, है ना। थोड़ी बहुत चर्चा आप लोगों ने फिजिक्स में भी इसकी करी होगी, मैथ्स के अंदर तो बहुत डिटेल में चर्चा होती ही है इस बारे में, ठीक है। अच्छा, अब अगर हमारा वेक्टर वन डी है, वन डी का मतलब सिर्फ एक ही एक्सिस पर इंक्लाइंड है, लेट अस सपोज ऐसे इंक्लाइंड है कोई वेक्टर, इस तरीके से कोई वेक्टर इंक्लाइंड है कि केवल वो एक्स एक्सिस पे, एक्स एक्स पे ही है, या फिर वो नेगेटिव एक्स नेगेटिव एक्स के अलोंग ही है, या फिर वो पॉजिटिव वाई पॉजिटिव वाई के अलोंग ही है, या फिर नेगेटिव वाई नेगेटिव वाई के अलोंग ही है, या फिर पॉजिटिव जेड पॉजिटिव जेड के अलोंग ही है, या फिर नेगेटिव जेड नेगेटिव जेड के अलोंग ही है, यानी नेगेटिव जेड कहां हो गया, अंदर की तरफ हो गया, है ना, पॉजिटिव जेड कहां हो गया, बाहर की तरफ हो गया। इस तरीके के अगर वन डी vectors आपके सिलेबस में है, यानी वन डी वेक्टर आपको देखने में आता है, तो एक्स एक्सिस वाले के लिए हम यूज करते हैं आई कैप, भाई माइनस एक्स के लिए करेंगे minus I cap, positive Y के लिए करेंगे जे कैप, नेगेटिव वाई के लिए करेंगे minus J cap, positive Z वाले के लिए करेंगे पॉजिटिव के कैप और नेगेटिव जेड के लिए करेंगे नेगेटिव के कैप, ठीक है। अगर एक वेक्टर सिर्फ यहां यहां पर अलाइंड है, सिर्फ एक्स एक्सिस पर अलाइंड है, लेट अस सपोज वो, अ, पांच मैग्नीट्यूड तक अलाइंड है, ठीक है ना, पांच मैग्नीट्यूड वो जीरो से लेकर के, ये कोई रेफरेंस पॉइंट आपने जीरो लिया, वहां से लेकर के पांच मैग्नीट्यूड तक का कोई वेक्टर है, तो आप इसको सिंपली लिख सकते हो five I cap, five I cap. Five का मतलब क्या हो गया, फाइव का मतलब हो गया कि उसका मैग्नीट्यूड पांच है, आई कैप का मतलब हो गया कि वो प्लस एक्स की डायरेक्शन में है, सिंपल है ना। ऐसी लेट अस सपोज मैंने, मैंने लिखा फोर जे कैप, तो इसका क्या मतलब है, क्या मतलब है इसका, फोर जे कैप का मतलब भाई कि जो आपका वेक्टर है, ये जो ग्रीन कलर से वेक्टर दिखा रहा हूं, ये फोर मैग्नीट्यूड तक, फोर मैग्नीट्यूड तक इसका मतलब जो अपर पॉइंट है वो इसका फोर है, है ना, लोअर पॉइंट इसका जीरो है, तो फोर माइनस जीरो यानी फोर है, और किस, किस तरफ पॉइंट कर रहा है, जे कैप की तरफ पॉइंट कर रहा है, इतना सिंपल है, ठीक है ना। अब मान लो कि मैंने, मैंने कल को एक वेक्टर बनाया, कल को मैंने एक वेक्टर बनाया जो कि है माइनस थ्री के कैप, तो इसका क्या मतलब है, माइनस थ्री के कैप का मतलब क्या है, माइनस थ्री के कैप का मतलब है कि भाई वेक्टर आपका अंदर की तरफ जा रहा है, जेड एक्सिस की तरफ, नेगेटिव जेड एक्सिस की तरफ जा रहा है, वो भी तीन पॉइंट आगे जा रहा है, है ना, तीन मैग्नीट्यूड आगे जा रहा है, यानी ऐसे पीछे की तरफ अगर मान ले हम कि वो जा रहा होगा, है ना, तो एक दो तीन, तीन की तरफ जा रहा होगा, तो नेगेटिव थ्री उसका मैग्नीट्यूड हो गया, और के कैप थ्री उसका मैग्नीट्यूड हो गया, और नेगेटिव के कैप जो है वो उसकी डायरेक्शन हो गई, ठीक है ना। ये हो गए वन डी वेक्टर। ऐसे ही आप टू डी vectors भी लिख सकते हो, जैसे मैंने ये पहला वाला वेक्टर लिखा था, ये है ना, ये वाला वेक्टर, तो भाई ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, हम सपोज कर लेते हैं ये पॉइंट है सेवन कॉमा थ्री, ऐसे ही मान लेता हूं कुछ भी, seven comma three, seven comma three का मतलब क्या हो गया, सेवन कॉमा थ्री का मतलब हो गया कि ये एक्स एक्सिस पर सेवन को रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई एक्सिस पर थ्री को रिप्रेजेंट कर रहा है, या मान लेते हैं पांच को रिप्रेजेंट कर रहा है, पांच बना लेते हैं क्योंकि चार यहां बनाया ना, पांच यहां बना लेते हैं।
ठीक है ना। तो ये जो पॉइंट है सेवन कॉमा फाइव है, है ना। इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे भाई? तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका बहुत सिंपल है। एक्स एक्सिस में सात का मैग्नीट्यूड है और वाई एक्सिस में पांच का मैग्नीट्यूड है। आप लिखोगे, आप लिखोगे कि भाई ये जो भी वेक्टर है, मान लो ये एफ वेक्टर है, कोई कोई एफ वेक्टर नाम दिया इसको, तो आप लिखोगे F is equal to I cap, यानी एक्स एक्सिस पर कितना है, सात है, तो लिखोगे सेवन आई कैप, है ना, सेवन आई कैप, और फाइव है वाई डायरेक्शन में तो बोलेंगे भाई फाइव फाइव जे कैप, ठीक है ना। ये तरीका है, ये तरीका है किसी भी टू डी वेक्टर को लिखने का, है ना। और ये जो वेक्टर है आपको दिख रहा है कि ये आई जे यानी एक्स वाई प्लेन के अंदर है, ऐसे ही कोई भी प्लेन के अंदर हो सकता है, है ना। हमारे पास कितने प्लेन होते हैं? हमारे पास यहाँ छह प्लेन्स हैं, छह प्लेन्स है, एक एक्स वाई प्लेन, ठीक है ना, सॉरी आठ प्लेन है हमारे पास, छह नहीं आठ प्लेन है, है ना, एक्स वाई, है ना, एक्स नेगेटिव वाई, और ऐसे ही, या फिर आप मोटे मोटे तीन प्लेन मान लो, तो एक आपके पास एक्स वाई प्लेन है, एक आपके पास एक्स, एक्स जेड प्लेन है, है ना, और एक आपके पास वाई जेड प्लेन है जो ऐसे खड़ा होगा इस तरफ को, ठीक है ना। तो तीन प्लेन है, तीनों प्लेन्स के अंदर आप वेक्टर दिखा सकते हो, तीनों प्लेन्स के अंदर वेक्टर दिखाए जा सकते हैं, है ना। तो ये बातें आप शायद जानते हो पहले से। एक थ्री डी वेक्टर की और स्टडी कर लेते हैं। थ्री डी वेक्टर का मतलब होता है कि भैया वेक्टर जो है वो बाहर आ रहा है स्क्रीन से, है ना, और वो तीनों पर कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ तीनों पर अपना शेडो गिरा रहा है, तीनों पर कुछ ना कुछ अपनी वैल्यूज ले रहा है। कौन कौन सी एक्सिस पर? एक्स पर भी, वाई पर भी, जेड पर भी। लेट अस सपोज भाई कि ये आपका, ये आपका जेड कैप है, यानी ये आपका जेड डायरेक्शन है, ठीक है, और वेक्टर जो है वो आपका कुछ ऐसा है, आ, ठीक है जी, कुछ ऐसा वेक्टर है आपका कि कुछ इस तरीके का वेक्टर है, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस पर भी कुछ वैल्यू ले रहा है, एक्स एक्सिस की भी कुछ वैल्यू ले रहा है, कुछ वाई एक्सिस की भी वैल्यू ले रहा है, और कुछ जेड एक्सिस की भी वैल्यू ले रहा है। तीनों की वैल्यू कुछ कुछ ले रहा है, ठीक है ना, तीनों की वैल्यू कुछ कुछ ले रहा है। ये वाला जो पैरेट ग्रीन कलर का जो मैंने वेक्टर बनाया, इस वेक्टर का नाम अपन जेड रख देते हैं, लेट अस सपोज, ठीक है ना। तो ये जो जेड वेक्टर है, ये जो जेड वेक्टर है, ये जेड वेक्टर कैसे लिखा जाएगा? ये जेड वेक्टर लिखा जाएगा ऐसे कि ये नेगेटिव एक्स एक्सिस के अंदर हो सकता है ये नेगेटिव फोर पर हो, ठीक है ना, माइनस फोर पर है ये, या फोर बोल देता है मैग्नीट्यूड को, माइनस का साइन इसलिए आता है क्योंकि भाई वो डायरेक्शन को दिखा रहा है, ठीक है ना। तो हम कहां से स्टार्ट करेंगे? हम यहां से स्टार्ट करेंगे कि भाई ये नेगेटिव फोर आई कैप है, है ना, क्योंकि एक्स एक्सिस में ये नेगेटिव फोर ले रहा है। अच्छा वाई एक्सिस में मान लेते हैं हम थ्री ले रहा है, तो क्या लिखेंगे भाई? पॉजिटिव वाई की तरफ ले रहा है ना, तो पॉजिटिव जे कैप आएगा, है ना, तो प्लस का लिखेंगे हम थ्री जे कैप, है ना, थ्री जे कैप। और ये बाहर वाली एक्सिस यानी पॉजिटिव जेड की तरफ आ रहा है और पॉजिटिव जेड की तरफ आएगा, तो क्या बोलेंगे भाई? हम बोलेंगे पॉजिटिव के कैप आ रहा है। कितना के कैप आ रहा है? तो दो मान लेते हैं, दो के कैप बाहर की तरफ आ रहा है ये, है ना, तो क्या लिखेंगे भाई? पॉजिटिव टू के कैप। ये तरीका है एक थ्री डी वेक्टर को लिखने का, जो कि आई कैप में भी लिखा जाएगा, जे कैप में भी लिखा जाएगा, के कैप में भी लिखा जाएगा। देखो टू के अंदर पढ़ाया तो इसको जाता है, लेकिन इसका ज्यादा यूज जो एनडीए में पूछा गया है ना VECTORS का, वो पूछा गया डॉट प्रोडक्ट का, और वो भी वर्क डन वाले केस में पूछा गया है, है ना। अगर आप पिछले पेपर्स को एनालाइज करो तो वर्क डन वाले केस के अंदर जाकर के थोड़ी बहुत बात इसकी करी गई है, जिसके अंदर ये आपका वेक्टर अलजेब्रा को टेस्ट कर रहा है, फिजिक्स को फिर भी टेस्ट नहीं करता आपकी, फिजिक्स को ये फिर भी टेस्ट नहीं करने वाला, ये आपकी वेक्टर अलजेब्रा को टेस्ट करता है थोड़ा बहुत, वो भी थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं, ठीक है ना। तो अब हो गई ये वेक्टर को रिप्रेजेंट करने की बात। अब बत, अब बात करते हैं कि भाई वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा, ठीक है ना। वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालें, magnitude of vector, magnitude of vector, एक वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकाले, है ना। हम इसी वेक्टर को ले लेते हैं, आ, ये वाले को, जेड वाले को, या फिर इसको ले लेते हैं एफ वाले को। एफ वेक्टर का साइन ऊपर आएगा भाई, ठीक है ना, हमेशा वेक्टर का साइन ऊपर आएगा। अगर सामने की तरफ आई कैप जे कैप में लिखा हुआ है तो एलएचएस के अंदर वेक्टर का साइन ऊपर आता है, ठीक है। अच्छा, तो सेवन आई कैप है ना, माइनस था प्लस था प्लस था, plus five J cap, plus five J cap नाम का कोई एफ वेक्टर है हमारे पास, ठीक है। अब आपने इसका मैग्नीट्यूड लिखना है, ठीक है, क्या लिखना है इसका, मैग्नीट्यूड लिखना है। तो भाई मैग्नीट्यूड का सिंपल सा एक फॉर्मूला समझ लो आप, पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं इसको। एफ मॉड, एफ मॉड निकालना है आपने, और वो होता है under the root seven square plus five square, है ना। डिटेल्स मैं इसकी दे सकता हूं, हो सकता है बहुत सारे बच्चों को पता भी हो, लेकिन अभी के लिए आप इसको खाली याद करते चलो कि आपने कोफिशिएंट्स को क्या करना है, स्क्वायर करके ऐड करना है, अंडर द रूट करना है, स्क्वायर करके ऐड करना है, अंडर द रूट, यानी जिस तरीके से आप पाइथागोरस थ्योरम लिखते हो ना, बिल्कुल वैसे ही आपने इसको करना है। असल में पाइथागोरस थ्योरम ही है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो अगर आपका कोई वेक्टर ऐसा है, अगर आपका कोई वेक्टर ऐसा है जो कि X I cap plus Y J cap plus Z K cap में है, ठीक है, है ना, और ए नाम दे देता हूं इस वेक्टर को, तो आपने अगर ए मॉड लिखना हो, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ ए लिखना हो अगर आपने, है ना, मैग्नीट्यूड ऑफ ए अगर आपने लिखना हो तो आप क्या लिखोगे, अंडर द रूट आई का कोफिशिएंट, जे का कोफिशिएंट, के का कोफिशिएंट स्क्वायर करके ऐड करके रूट कर दो, स्क्वायर करके ऐड करके रूट कर दो, स्क्वायर करके ऐड करके और अंडर द रूट में ले लो, मैग्नीट्यूड निकल जाएगा। किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना हो ये काम करिए, ठीक है। अब बात आती है कि भैया मैग्नीट्यूड तो निकल गया, डायरेक्शन कैसे निकलेगी, ठीक है ना भाई, मैग्नीट्यूड तो निकल गया वेक्टर का, डायरेक्शन कैसे निकालें सर, डायरेक्शन कैसे निकालें? तो डायरेक्शन निकालने के दो तरीके हैं, दो तरीके हैं। एक, एक है ना कि जब आपको एंगल नहीं पता, जब आपको एंगल नहीं पता, आपको ऐसी ही रिप्रेजेंटेशन दे रखी है, इसी तरीके की रिप्रेजेंटेशन दे रखी है, लेकिन आपको एंगल नहीं पता। और दूसरा होता है कि आपको एंगल पता है, ठीक है। तो जब एंगल नहीं पता तब क्या करें, तब ये करेंगे, तब ये करेंगे। देखो कोई भी वेक्टर ए है अगर, ध्यान से सुनना, कोई भी वेक्टर ए है अगर, तो वो दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, जानते हो ना भाई, दो चीजों से मिलकर के बना हुआ है। किस किस से? एक तो उसका अपना मैग्नीट्यूड ए मॉड, ये रहा, ये रहा ए मॉड से, और दूसरा उसकी डायरेक्शन जिसको ए कैप लिखते हैं। जैसे हमने I cap J cap K cap लिखा ना, तो असल में वो यूनिट वेक्टर होता है along along the direction X Y and Z, ठीक है ना। अब मैं बहुत सारी डिटेल्स नहीं बता पाऊंगा बेटा, फास्ट ट्रैक चीजें हैं, थोड़ी सी तेज चलानी है मुझे, circular motion, projectile motion सब कुछ डिस्कस करना है, ठीक है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा तेज चल रहे हैं हम। अब ये जो है ये डायरेक्शन है, ये जो है ये डायरेक्शन है, ठीक, ये जो है ये मैग्नीट्यूड है, है ना, और दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या मिल रहा है, वेक्टर मिल रहा है। ये आपका वेक्टर है, ठीक है ना, ये आपका वेक्टर है। अब आपको ये दिया हुआ है, ये आप निकाल लोगे यहां से, ये आपको दिया हुआ है, ये आप निकाल लोगे यहां से, है ना। तो इसको कैसे करोगे, इसको कैसे निकालोगे, इसको आप इसके डिवाइड में लेके जाओगे, यानी आप ए वेक्टर को उसी के मॉड से अगर डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, डायरेक्शन मिल जाएगा। ये तरीका एक तो डायरेक्शन निकालने का, है ना। मैं करके दिखाता हूं आपको। अब जैसे ये वेक्टर था seven i cap plus five j cap, मैंने ऊपर लिख दिया, ठीक है, लिख दूं या लिख देता हूं, इस तरफ को लिख देता हूं, ठीक है। मुझे भैया F vector, F vector is equal to F mod into F cap, यही करना है ना भाई, यही करना ना। कोई भी वेक्टर को मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है, है ना। तो ये उसका मैग्नीट्यूड हो गया और ये उसका डायरेक्शन हो गया। तो आपने एफ कैप निकालना है, और एफ कैप क्या होगा, एफ वेक्टर अपॉन में एफ मॉड। एफ वेक्टर कितना है, ये रहा, पूरा लिख दो, ये वाला पूरा उठा के यहां कॉपी कर दो, यानी क्या लिख दो, seven i cap plus five j cap, और डिवाइड कर दो उसके मॉड से। मॉड कितना था भाई, मॉड ये था, है ना। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं जरा। सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और ट्वेंटी फाइव, और इसका भी क्या करना है, रूट करना है, है ना। Nine five four four two six, seventy four हो गया ये तो, है ना भाई, सेवेंटी फोर आएगा ना, बिल्कुल सही है, चौहत्तर आएगा, रूट चौहत्तर। तो नीचे क्या आ गया, नीचे आ गया अंडर रूट चौहत्तर, ठीक है। ऐसा भी छोड़ सकते हो, नहीं तो आप इसको ऐसे डायरेक्शन कोसाइंस के फॉर्म में भी लिख सकते हो। ये मैथ्स की बातें हैं यार। Seven by root seventy four i cap plus five by root seventy four j cap, ठीक है। इस तरीके से भी लिखा जा सकता है किसी भी वेक्टर के डायरेक्शन को। ये डायरेक्शन है एफ वेक्टर, एफ कैप है ये, इसको कैप बोलते हैं, कैप माने टोपी, ठीक है ना, ये एफ कैप है। क्लियर हो गई यहां तक सारी बात, ओके। अच्छा सर, दूसरी तरीका कौन सा है? ये तो आपने एक तरीका बताया डायरेक्शन निकालने का, मैं हट जाता हूं आगे से, स्क्रीनशॉट लेने होते हैं हमारे बच्चों ने, ठीक है ना। तो एक तो ये तरीका बताया सर आपने, दूसरा तरीका क्या है? तो भाई दूसरा तरीका है कि अगर आपको एंगल पता हो, है ना, दूसरा तरीका यह है कि भाई आपको अगर एंगल पता हो, तो अगर एंगल पता है, ठीक है ना, एंगल पता है, इंक्लिनेशन पता है विद the x axis, ठीक है, तो आप क्या निकालोगे, आप निकालोगे टेन थीटा। अब ये समझाना पड़ेगा मुझको पीछे जाकर के, जरा इसी को देखना दोबारा से, इसी एफ वेक्टर को ही देखना। अब ये एफ वेक्टर है ना हमारा, ये एफ वेक्टर है ना, ठीक है। Let us suppose अपने को, अपने को ये थीटा पता है, ये थीटा पता है, ठीक है ना, ये थीटा अपने को पता है, तो इसके फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, इसके फॉर्म में भी डायरेक्शन को लिखा जा सकता है। कैसे? टेन थीटा लिख के। सर टेन थीटा ही क्यों? क्योंकि टेन थीटा के अंदर ना बेटा इसका मैग्नीट्यूड जरूरी नहीं होता, क्योंकि टेन थीटा होता क्या है, टेन थीटा होता है P by B, perpendicular by base, है ना। तो जब परपेंडिकुलर की बात आएगी तो ये आएगा, और बेस की बात आएगी तो ये आएगा, इसकी बात आएगी नहीं।
इसकी बात की जरूरत ही नहीं है आपको, समझ गए ना भाई। तो आपको वेक्टर का मैग्नीट्यूड नहीं चाहिए होता कभी-कभी वेक्टर की डायरेक्शन लिखने के लिए भी, तो इसलिए आप क्या करते हो, आप पी और बी का यूज करते हो, यानी परपेंडिकुलर और बेस का यूज करते हो, ठीक है ना। ये सारी बातें आप लोगों ने मैथ्स के अंदर पढ़ी है, मैथ्स तो आपके पास होगी यार, है ना, मैथ्स के अंदर तो आपने सारी बातें पढ़ी है। तो इसीलिए, इसीलिए टेन थीटा यानी P divide by B, perpendicular divide by base, है ना। अब यहां पर परपेंडिकुलर क्या था, यहां पर परपेंडिकुलर क्या था, ये कितनी हाइट है, ये कितनी हाइट है भाई, ये हाइट है पांच, ये देखो, ये देखो, ये हाइट है पांच, और बेस कितना है, ये बेस होगा ना भाई, ये बेस कितना है, बेस है सात, ठीक है ना। तो आपने क्या करना पड़ेगा, आपने क्या करना पड़ेगा भाई, यहां देखो, यहां देखो, परपेंडिकुलर है पांच और बेस है सात, तो आप लिखोगे theta is equal to tan inverse five upon seven, inverse trigonometry है ना, थोड़ी बहुत पढ़ी आप लोगों ने, तो इस फॉर्म में इसको आप लिख सकते हो। तो ये भी एक तरीका है डायरेक्शन लिखने का और ये भी एक तरीका है डायरेक्शन निकालने का। जब एंगल पता हो ये करो, नहीं पता हो ये करो, सिंपल, ठीक है। हट जाता हूं मैं आगे से, बढ़ता हूं आगे। ओके, तो मैग्नीट्यूड की बात हो गई, डायरेक्शन की बात हो गई। अब बात करते हैं कि भाई कंपोनेंट कैसे लिए जाते हैं किसी भी वेक्टर के, ठीक है ना। तो कंपोनेंट्स ऑफ अ वेक्टर, किसी भी वेक्टर के कंपोनेंट कैसे लिए जाते हैं। देखो भाई, लेट अस सपोज आपको कोई भी वेक्टर दिया हुआ है, ये रहा आपका वेक्टर, ऐसा वेक्टर है कोई भी, है ना, अंधाधुंध हवा में मैंने कोई वेक्टर बना दिया ऐसे ही, ठीक है, हवा में कोई, कोई, कोई वेक्टर मैंने बना दिया। मुझे एक बात बताओ, ये किसी ना किसी एक्सिस से तो इंक्लाइंड होगा ना भाई, कोई ना कोई एक्स और वाई एक्सिस में कभी भी ड्रॉ कर सकता हूं ना इसका ये ओरिजिन मान करके, बिल्कुल कर सकते हो सर, क्या दिक्कत है इसमें, बिल्कुल कर सकता हूं। तो ऐसा करने से मुझे एक एंगल भी दिखना शुरू हो गया, बिल्कुल दिखना शुरू हो गया सर, ये रहा वो एंगल, ये रहा वो एंगल, है ना। ये मैथ्स पढ़ा रहा हूं भाई, पढ़ानी पड़ती क्या करे, थोड़ी बहुत तो बतानी पड़ती है, है ना। <laughs> ठीक है, तो ये, ये हम मान लेते हैं भाई इस वेक्टर को आ, जी वेक्टर, कुछ भी जी वेक्टर मान लिया मैंने इसको, ठीक है ना, ये जी वेक्टर है, ठीक है। तो ये कोई जी वेक्टर है भैया, है ना, जो थीटा पर क्या है, इंक्लाइंड है, थीटा पर क्या है, इंक्लाइंड है, है ना। आप इस वेक्टर के असर को ध्यान से सुनना, आप इस वेक्टर के असर को इन दो एक्सिस पर तोड़ सकते हो और इस वेक्टर का वजूद हमेशा के लिए खत्म कर सकते हो। हमेशा के लिए इस वेक्टर को आप भूल जाओ, ठीक है, हमेशा के लिए इस वेक्टर को भूल जाओ, बस इसका, इसका जो असर है ना वो दो एक्सिस के अलोंग तोड़ लो। इसको बोलते हैं कंपोनेंट लेना, या बोलते हैं रिजॉल्व करना। वेक्टर रेजोल्यूशन भी इसी को कहते हैं, वेक्टर रेजोल्यूशन भी इसी को कहते हैं कि एक वेक्टर को, एक वेक्टर को दो एक्सिस के अलोंग तोड़ देना, उसका असर तोड़ देना और उस वेक्टर का वजूद खत्म कर देना हमेशा के लिए। तो इसको कैसा करते हैं भाई, कैसा करने का, कैसा करने का, ऐसा करने का। देखो, देखो भाई, ये वेक्टर जहां से शुरू हो रहा है ना, ठीक है, वहां से एक लाइन डालो नीचे, एक परपेंडिकुलर डालो, किस पर, एक्स एक्सिस पर डाल दिया। ऐसा ही एक परपेंडिकुलर डालो वाई एक्सिस पर, ऐसा, ठीक है ना। एक्स एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर डाला, वाई एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर डाला, उसके बाद आप ये जान पाए, उसके बाद आप ये जान पाए कि भाई इसका एक कंपोनेंट एक्स के अलोंग बनता दिख रहा है और एक कंपोनेंट वाई के अलोंग बनता दिख रहा है। अब आप चाहो तो इसको भूल जाओ, आप चाहो तो इसको भूल जाओ हमेशा के लिए, ठीक है ना, आप चाहो तो इसको हमेशा के लिए भूल जाओ, डिलीट, खत्म, फिनिश, टाटा बाय बाय, गया, भूल जाओ। आपके पास अब ये दो वेक्टर है जो जिंदा है, कौन कौन से, कौन कौन से, एक ये वेक्टर और एक ये वेक्टर। सर इसको करने से होता क्या है, ये तो रेजोल्यूशन नहीं है, एक वेक्टर की जगह दो वेक्टर ले आए, ये तो और बड़ी मुसीबत है। मुसीबत नहीं है भाई, ज्यादा सिंप्लिसिटी है ये। आपको समझ में आएगा जब हम मैकेनिक्स के अंदर और ज्यादा घुसेंगे, जब NLM Newton's law of motion को डिस्कस करेंगे, आपको समझ में आएगा कि <laughs> इसकी ताकत क्या है, इसकी ताकत क्या है। ये बहुत ताकतवर चीज है भाई, कंपोनेंट लेना एक बहुत जरूरी चीज है, ठीक है। कोई नहीं, करेंगे, जब करेंगे तब करेंगे बात इस बारे में, ठीक है ना। तो हाँ यार, ये वेक्टर कभी जी वेक्टर हुआ करता था, है ना, ये वेक्टर कभी जी वेक्टर हुआ करता था। अब ये क्या बन गया है सर, अब ये जो एक्स के अलोंग आ गया इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे जी कॉस थीटा और इसको बोलेंगे जी साइन थीटा। सब ट्रिग्नोमेट्री है ये, ये सब ट्रिग्नोमेट्री आप कैसा भी करके निकाल सकते हो। ये बेस है, कॉस थीटा क्या होता है भाई, बेस अपन हाइपोटेनस, आपने हाइपोटेनस को थीटा से मल्टीप्लाई करके लिख दिया, आपको बेस मिल गया। परपेंडिकुलर के अंदर आप साइन थीटा लिखते हो, पी बाय एच होता है, है ना, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले पी बाय एच होता है साइन थीटा, है ना। तो आपने एच को ले जाके साइन थीटा का मल्टीप्लाई कर दिया और आपका क्या बन गया, जी साइन थीटा बन गया। नहीं समझ में आ रहा आप याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, उतना टाइम नहीं है कि मैं बता सकूं सारी बातें, ठीक है। तो जी का एक एक्स कंपोनेंट, वेक्टर का एक्स कंपोनेंट कॉस थीटा से मल्टीप्लाइड, वेक्टर का वाई कंपोनेंट साइन थीटा से मल्टीप्लाइड। जो थीटा के बगल में है वो कॉस थीटा, जो थीटा के बगल में नहीं है उधर वाला है वो साइन थीटा है, ठीक है। जो वाई कंपोनेंट है वो साइन थीटा, जो एक्स कंपोनेंट है वो कॉस थीटा। खत्म बात, इतना ही था, यही था वेक्टर रेजोल्यूशन, ठीक है ना। इसको करने के बाद अब आगे इसी टूल को यूज करेंगे जब हम मैकेनिक्स की गूढ़ चर्चा करेंगे, है ना, मेन चर्चा करेंगे। इसको वापस ले आते हैं भाई, इज्जत के साथ इसको रख देते हैं वापस लाके, ठीक है। एक तो हो गई ये बात, ठीक है। अब बात आती है वेक्टर अलजेब्रा की। पता है छोटे छोटे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं वेक्टर के अंदर, लेकिन मैं सब डिस्कस नहीं कर सकता। जीरोथ ऑफ अ वेक्टर क्या होता है, पॉइंटिंग वेक्टर क्या होता है, कोप्लेनर वेक्टर क्या होते हैं, है ना, बहुत सारी बहुत सारी चर्चा है वेक्टर के ऊपर भी, ठीक है। हाँ, अब पढ़ना है भाई वेक्टर अलजेब्रा, ठीक है। अब पढ़ना है वेक्टर अलजेब्रा, उसमें से सबसे पहले पढ़ना है आपने वेक्टर एडिशन। वेक्टर एडिशन जिसको रिजल्टेंट ऑफ अ वेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रिपीट करो मेरे पीछे, resultant of a vector, of two vector, sorry एक वेक्टर नहीं दो वेक्टर का रिजल्टेंट होता है, ठीक है। क्योंकि एडिशन जो होगा वो दो वेक्टर का तो होगा ना, कम से कम दो वेक्टर चाहिए होंगे आपको। तो एक वेक्टर की सारी बातें हमने कर ली, अब दो वेक्टर की बातें करेंगे। तो पहला वेक्टर एडिशन आता है, फिर वेक्टर सब्ट्रैक्शन आता है जो कि वेक्टर एडिशन ही होता है, ठीक है ना। वेक्टर सब्ट्रैक्शन आता है, वेक्टर एडिशन ही होता है वो भाई, बस उसका उल्टा करके कर देते हैं, कोई नहीं बताऊंगा अभी। और तीसरा आता है वेक्टर मल्टीप्लिकेशन, वेक्टर मल्टीप्लिकेशन, जिसके अंदर क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट की चर्चा होती है, है ना, सुना होगा आप लोगों ने क्रॉस प्रोडक्ट, जिसको अपन क्या बोलते हैं, वेक्टर प्रोडक्ट भी बोलते हैं इसको, ठीक है ना। और एक होता है स्केलर प्रोडक्ट, है ना, जिसको डॉट प्रोडक्ट बोलते हो आप, डॉट प्रोडक्ट, है ना, जिसका दूसरा नाम क्या है, स्केलर प्रोडक्ट, स्केलर प्रोडक्ट, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हैं, ठीक है, ये सारी बातें हैं, ओके। अब एक काम करते हैं, शुरू करते हैं फटाफट से चीजों को, ठीक है। सबसे पहले वेक्टर एडिशन करते हैं। ऐसा है कि भैया अगर आपके पास दो वेक्टर हैं, ठीक है, अगर आपके पास दो वेक्टर है तो काम नहीं चलेगा, आपको दोनों के बीच का एंगल भी चाहिए होगा। क्या करने के लिए, ऐड करने के लिए, ठीक है। एडिंग टू VECTORS, दो वेक्टर को ऐड करने के लिए लॉ लगाया जाता है, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। ट्रायंगल भी होता है और तीसरा पॉलीगन भी होता है, लेकिन सबकी चर्चा ऑब्वियसली नहीं हो पाएगी, तो सबसे आसान सबसे प्रचलित, प्रचलित लॉ जो है उसी की चर्चा मैं कर रहा हूं। लॉ ऑफ पैरेललोग्राम बोलते हैं उसको, है ना, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। क्या कहता है भाई ये लॉ? ये कहता है कि अगर आपके पास ए वेक्टर है, बी वेक्टर है और थीटा उन दोनों के बीच का एंगल है, ठीक है ना, बिटवीन ए एंड बी है ये, ठीक है, theta between A and B है, ठीक है। मैं समझाता हूं क्या बोल रहा हूं मैं, मैं ये बोल रहा हूं कि एक ये ए वेक्टर है, एक ये बी वेक्टर है, ठीक, और उन दोनों के बीच का एंगल थीटा है, ये ए, ठीक, और ये बी, और दोनों के बीच का एंगल क्या है, थीटा है, और आपने उसका रिजल्टेंट निकालना है, ठीक है। तो क्या करो पता है, आप पहले तो पैरेललोग्राम पूरा कर लो, पैरेललोग्राम पूरा कर लो। सर कर लिया, पैरेललोग्राम पूरा कर लिया हमने, है ना, ऐसे ही पूरा हो जाएगा ना पैरेललोग्राम। बस इसका डायगोनल, इसका डायगोनल क्या जी, इसका डायगोनल ये होगा ना, ये रिजल्टेंट होगा, ठीक है, जो डायगोनल होगा वही रिजल्टेंट होगा, यही रिजल्टेंट है, यही रिजल्टेंट आर वेक्टर है। अब ए और बी का वजूद खत्म, एक आर नई चीज आ गई है, ठीक है, दो वेक्टर का एडिशन होता है ये, ठीक है, दो वेक्टर का एडिशन, दो वेक्टर का ऐड करना होता है। ये एंगल थीटा है जो छुप गया इधर, तो मैंने थीटा दोबारा दिख दिया, ठीक है। Theta is the angle between A and B, और ये उसका क्या है, रिजल्टेंट है आर, ठीक है ना। अब ऐसा है भैया, ये जो आर वेक्टर निकल के आया है नया, है ना, इसका भी तो डायरेक्शन होना चाहिए, इसका भी तो मैग्नीट्यूड होना चाहिए, वो कैसे निकलेगा? तो वो निकालने के लिए एक सीधा सा फॉर्मूला है, r is equal to under the root A square plus B square plus two A B cos theta. Derivation कराने का समय नहीं है, ठीक है, ये रहा आपका फॉर्मूला, है ना, A square plus B square plus two A B cos theta. ये डेरिवेशन जो है वो फिजिक्स में भी कराई जाती है इलेवेंथ के अंदर, और मैथ्स में तो करवाते ही ट्वेल्थ के अंदर, ठीक है ना। तो इसलिए मैं नहीं लिख रहा, सिर्फ फॉर्मूला सीधा लिख रहा हूं यहां पर। ये रिजल्टेंट का फॉर्मूला है under the root A square plus B square plus two A B cos theta. Two A B cos theta है, ध्यान रखना, सब मल्टीप्लाई में आपस में, two into A into B into cos theta सब मल्टीप्लाई में है। वो जो थीटा आपका था वो ये वाला थीटा ए और बी के बीच में वहां आ गया, ठीक है। अब अगर मैग्नीट्यूड निकल गया है, है ना, ये मैग्नीट्यूड ऐसे लिखूंगा ना इसको मॉड में, है ना, अगर मैग्नीट्यूड निकल गया है तो सर अब डायरेक्शन कैसे निकलेगी, अब डायरेक्शन कैसे निकलेगी? तो भाई डायरेक्शन के लिए, डायरेक्शन के लिए एक नया एंगल यहां पर लिया जाता है जो कि एक्स एक्सिस के साथ होता है, ठीक है ना, ये एक्स एक्सिस होगी ना यहाँ पे भाई, इसके साथ एक एंगल लिया जाएगा जिसको बोलते हैं अल्फा, ठीक है ना, अल्फा एंगल। तो ये टेन अल्फा निकल के आता है यहाँ से, क्योंकि एंगल ही है आपके पास, आपके पास आई जे के के फॉर्म में तो नहीं होता आर वेक्टर, आर वेक्टर जो है वो आई जे के के फॉर्म में तो नहीं है, तो टेन अल्फा के फॉर्म में अगर है तो आप लिखोगे, ठीक है, बी साइन थीटा अपॉन में A plus B cos theta, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्मूले है ये, आपको याद करने पड़ेंगे अगर आपने वेक्टर को अच्छे से रिवाइज करना है तो आपको ये फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे, ठीक है ना। एक तो हो गया आर मॉड, ठीक है, और दूसरा हो गया टेन अल्फा, ठीक है, यानी ये डायरेक्शन हो गई, ये डायरेक्शन हो गई, है ना, और ये मैग्नीट्यूड हो गया, ये मैग्नीट्यूड हो गया, तो मैग्नीट्यूड भी मिल गया और भाई और भाई डायरेक्शन भी मिल गई, ठीक है। तो ये था एडिशन। अब भाई कोई बोले सब्ट्रैक्शन करके दिखाओ, कोई बोले सब्ट्रैक्शन करके दिखाओ। अभी आपने ए और बी को ऐड किया, अभी मैंने क्या किया है पता है, अभी मैंने ये किया है, अभी मैंने ये किया कि आर वेक्टर निकाला है जो कि A vector plus B vector है, ठीक है। कोई मुझे बोले कि सर इस ए वेक्टर में से बी वेक्टर को माइनस करो या बी में से ए को माइनस करो, यानी ये करके दिखाओ, ये आर वन है ना, ये are to है मान लो, है ना। अभी आपने ये आर वन वाला खेल किया है सारा, ये आर वन है, है ना, ये आर वन है। सर are to करके दिखाओ, are to क्या है भाई, are to ये है कि सर ए वेक्टर को बी वेक्टर में से माइनस करके दिखाओ, मतलब बी को ए में से माइनस करके दिखाओ, ए माइनस बी करके दिखाओ, ठीक है। तो ए माइनस बी करने का मतलब पता क्या होता है, कुछ नहीं, बहुत सिंपल है भाई। ए माइनस बी करने का मतलब होता है कि जो पॉजिटिव है उसको तो वैसे ही रहने दो, लेकिन जो नेगेटिव में हो गया ना इसको आप ऐसे लिख दो, आप इसको ऐसे लिख दो, A vector plus minus of B vector. Sir इसका क्या मतलब है भाई, कुछ नहीं करना, जो तेरा बी वेक्टर है ना उसको पलट के चिपका दे, पूंछ से पूंछ मिला के पलट के चिपका दे, यानी ये कर दो, ये कर दो, ये, ठीक है, ये करके और खिसका के ले जाओ और यहां जोड़ दो इसको, ये टेल से टेल मिल गई। ये करना है, ये करना है, क्योंकि ये बी वेक्टर था ना, ये जो था ये बी वेक्टर था ना, है ना, तो ये क्या होगा, ये क्या होगा, ये होगा माइनस बी वेक्टर, समझ गए ना। माइनस ऑफ अ वेक्टर क्या होता है, नेगेटिव ऑफ अ वेक्टर क्या होता है। अगर ये पॉजिटिव ऑफ अ वेक्टर है तो ये नेगेटिव ऑफ अ वेक्टर है, एकदम 180 डिग्री, इस तरफ ए तो इस तरफ माइनस ए, इस तरफ बी तो इस तरफ माइनस बी, इस तरफ सी तो इस तरफ माइनस सी, एकदम उसका 180 डिग्री, एकदम उसका 180 डिग्री। तो यहां पर बी है तो यहां पर क्या होगा, माइनस बी होगा, है ना, यहां पर बी है तो यहां पर क्या होगा, माइनस बी होगा। अब जरा पैरेललोग्राम पूरा करना, अब जरा पैरेललोग्राम पूरा करो। पैरेललोग्राम सर पूरा हो गया है हमारा, पैरेललोग्राम सर पूरा हो गया है, पैरेललोग्राम पूरा हो गया अगर, तो बेटा तेरे को are to भी मिल गया है, फिर तो, फिर तो तुझे are to भी मिल गया। कैसे, इस डायगोनल से इस डायगोनल को आप ज्वाइन कर दो, ये आपका are to है, जैसे आपने इस डायगोनल से उस क्रॉस डायगोनल आपने ज्वाइन करना होता है, ध्यान रखना है ना। डायगोनल का मतलब ही होता है कि क्रॉस चलना, यहाँ से वहाँ चलना, क्रॉस चलना, तो एक से दूसरी तरफ चलना है आपने, ठीक है। तो ये आपका आर टू वेक्टर आ जाएगा, ये आपका आर टू वेक्टर आ जाएगा। सर इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा? बिल्कुल सेम निकलेगा, A square plus B square plus two A B करोगे ना तो यहाँ माइनस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ तो स्क्वायर हो रहा है। आप समझना बात को मैं क्या बोल रहा हूँ। अगर यहाँ माइनस बी है, अगर यहाँ माइनस बी है तो यहाँ माइनस बी का स्क्वायर हो रहा है तो अपने आप पॉजिटिव हो जाएगा वो, तो किसी भी नेगेटिव का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होता है, लेकिन यहाँ पर वो नेगेटिव बच नहीं पाएगा, मतलब वो नेगेटिव पॉजिटिव हो नहीं पाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस, यहाँ पर हो जाएगा माइनस। इसलिए, इसलिए इस are to का फॉर्मूला अगर लिखना हो ना आपने तो ऐसे लिखा जाएगा R two is equal to under the root A square plus B square minus two A B cos theta, ये लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? तो ये था, ये था सब्ट्रैक्शन ऑफ टू vectors, ये था सब्ट्रैक्शन ऑफ टू vectors. कभी भी सब्ट्रैक्शन करनी हो, ठीक है, कभी भी सब्ट्रैक्शन करनी हो तो आपने एक को उठा के जो भी, जो भी आपने नेगेटिव करना ना उसको उठा करके आप एकदम 180 डिग्री घुमा दो, एकदम 180 डिग्री घुमा दो और उसके साथ फिर आप उसका पैरेललोग्राम लॉ लेकर के और आप उसका डायगोनल निकाल लो। डायगोनल जो होगा वही आपका रिजल्टेंट होगा, वही आपका रिजल्टेंट होगा। इजी है, मुश्किल है, आसान है ना बहुत, ठीक है। देखो, ठीक है, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है भाई मल्टीप्लिकेशन। नेक्स्ट आता है भाई multiplication of two vectors. Addition हो गया, सब्ट्रैक्शन हो गया, मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू वेक्टर। देखो भाई, मल्टीप्लिकेशन के लिए आपको पहले जो पढ़ना है वो पढ़ना है स्केलर प्रोडक्ट, स्केलर प्रोडक्ट, और दूसरा जो पढ़ना है आपने वो पढ़ना है वेक्टर प्रोडक्ट। वेक्टर प्रोडक्ट का ही दूसरा नाम क्रॉस प्रोडक्ट है और स्केलर प्रोडक्ट का ही दूसरा नाम डॉट प्रोडक्ट है। अब आपके पास दो वेक्टर हैं भाई, आपके पास अब दो वेक्टर हैं, ठीक है ना, एक ए वेक्टर है और एक बी वेक्टर है, और दोनों के बीच का एंगल थीटा है, दोनों के बीच का एंगल थीटा है। ओके, कोई आपसे बोले कि भाई इन दो वेक्टर और इस एंगल के साथ, इस पूरे हिसाब किताब के साथ आप स्केलर प्रोडक्ट निकाल के दिखाइए, इसके हिसाब किताब के साथ आप स्केलर प्रोडक्ट निकाल के दिखाइए, यानी क्या करके दिखाइए पता है, यानी ये करके दिखाओ, ए डॉट बी करके दिखाओ। और ए डॉट बी अगर आप करोगे ना, ए डॉट बी अगर आप करोगे ना, तो जो आपको आंसर मिलेगा ना वो एक स्केलर मिलता है, वो एक स्केलर मिलता है, वो वेक्टर नहीं मिलता। इसलिए इसका नाम स्केलर प्रोडक्ट है भाई, क्योंकि दो वेक्टर का ऐसा मल्टीप्लीकेशन करो, दो वेक्टर का ऐसा मल्टीप्लिकेशन करो कि जो आपका आंसर निकल के आए वो स्केलर निकल के आए। तो जब भी इसका आंसर निकल के आता है that is always a scalar quantity, वो एक स्केलर क्वांटिटी होती है, वो वेक्टर क्वांटिटी नहीं होती। वो क्या होती है, एक, एक स्केलर क्वांटिटी होती है जिसकी डायरेक्शन नहीं होती, है ना। तो वर्क डन के अंदर ज्यादा चर्चा इसकी करेंगे तब, ठीक है ना। आज मैं इतना ही छोड़ रहा हूं इसको, मतलब पूरा फॉर्मूला लिख करके आज छोड़ रहा हूं, चर्चा इसकी वर्क डन के अंदर करेंगे। क्रॉस प्रोडक्ट पर आ जाते हैं। दो वेक्टर हैं अगर ए और बी, और आपसे कहा जाए कि भैया ए क्रॉस बी करके दिखाओ, ए क्रॉस बी करके दिखाओ। तो इस ए क्रॉस बी का मतलब होता है कि एक नया वेक्टर का जन्म होगा। कभी भी क्रॉस कर रहे हो दो वेक्टर को, डॉट कर रहे हो तो कोई नया वेक्टर का जन्म नहीं होगा, स्केलर प्रोडक्ट मिलेगा आपको। लेकिन अगर आप क्रॉस कर रहे हो दो vectors को तो आपको एक नया वेक्टर का जन्म होगा, सी वेक्टर है कोई, कोई सी वेक्टर का जन्म होगा। सर वो सी वेक्टर कहां होगा? वो सी वेक्टर या तो बाहर आ रहा होगा स्क्रीन से या अंदर जा रहा होगा स्क्रीन के, यानी उस प्लेन से बाहर होगा। जिस भी प्लेन में दोनों वेक्टर बैठे हैं ना, जिस भी प्लेन में दोनों वेक्टर बैठे हैं ना, उस प्लेन से परपेंडिकुलरली बाहर आ रहा होगा या परपेंडिकुलरली अंदर जा रहा होगा, मतलब कुछ ना कुछ हो रहा होगा, ऊपर या नीचे जा रहा होगा, वो होगी डायरेक्शन सी वेक्टर की। ठीक है, इसकी चर्चा टॉर्क में ज्यादा अच्छी होती है, तो जब टॉर्क पढ़ेंगे थोड़ी बहुत चर्चा वहां पर तब इसकी कर लेंगे, है ना। मैं पूरा कंप्लीट फॉर्मूला लिख करके आज इसको यहीं पे ही क्लोज कर रहा हूं। ठीक है, ए डॉट बी अगर कभी करना हो तो इसका मतलब होता है कि ए का मैग्नीट्यूड बी का मैग्नीट्यूड दोनों के बीच का कॉस का एंगल, दोनों के बीच का कॉस थीटा, ये फॉर्मूला है डॉट करने का। और क्रॉस करने का फॉर्मूला है, अगर आप ए क्रॉस बी कर रहे हो, ठीक है, तो ये होता है ए का मैग्नीट्यूड बी का magnitude sine theta, N cap. ये एन कैप कौन है? ये एन कैप उस वेक्टर की डायरेक्शन है जिस वेक्टर का ये मैग्नीट्यूड है। भैया कोई भी वेक्टर लिखना होगा तो वेक्टर का मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों चाहिए नहीं चाहिए भाई? चाहिए ना। तो ये उसका क्या है, मैग्नीट्यूड है, और ये उसकी डायरेक्शन है। यानी जो सी की बात हो रही है ना यहां, तो यहाँ सी की जो नया वेक्टर सी आएगा ना, ये पूरा उस सी का मैग्नीट्यूड है। और ये एन कैप क्या है? ये वही सी कैप है, ये सी कैप है और कुछ नहीं है ये। ठीक है, करेंगे चर्चा जब बात आएगी इसकी तब, ठीक है ना। अभी के लिए आप बस फॉर्मूले से संतुष्ट रहो, ठीक है। तो भाई वेक्टर कंप्लीट करने के बाद हम लोग चलते हैं अपने प्यारे circular motion पर, ठीक है। देखो circular motion दो प्रकार का है, एक है यूनिफॉर्म circular motion यूसीएम और एक है नॉन यूनिफॉर्म circular motion यानी एनयूसीएम, यूसीएम और सीएम, यूसीएम, ठीक है ना। दो तरीके से बोला जाएगा इसको, एक बार बोलेंगे यूसीएम यानी यूनिफॉर्म circular motion, एक बार बोलेंगे एनयूसीएम यानी नॉन यूनिफॉर्म circular motion. अगर यूनिफॉर्म circular motion होता है बेटा तो इसका मतलब होता है कि सेम स्पीड से कोई चीज घूम रही है। आप चांद और धरती को याद रखो, आप चांद और धरती के सिस्टम को याद रखो, धरती बीच में है, चांद उसके आसपास चक्कर लगा रहा है, सेम स्पीड से लगा रहा है, कभी स्पीड बढ़ाई, कभी कभी स्पीड घटाई, कभी दो चार दिन लगा दियो आने में, ऐसा किया क्या चांद ने? नहीं किया ना भाई, आ जाता है रोज, दिखता नहीं वो अलग बात है, लेकिन निकलता तो होगा जरूर, है ना। वो तो परछाई वरछाई ऐसी पड़ती कि दिखता नहीं है वो, है ना, लेकिन वो निकलता रोज है। सूरज भी ऐसा ही कुछ है ना, सूरज मतलब हम सूरज के आसपास चक्कर लगाते हैं, वो बात मैं जानता हूं <laughs> ठीक है ना, लेकिन circular motion के पर्सपेक्टिव से सोचे अगर, है ना, तो चंद्रमा क्या कर रहा है, धरती के आसपास चक्कर लगा रहा है, बिल्कुल ठीक है, एकदम ठीक है, ये यूनिफॉर्म circular motion है।
ठीक है, ये कैसा है? ये यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION है जिसके अंदर स्पीड बढ़ नहीं रही है, स्पीड घट नहीं रही है। ठीक है, तो अगर स्पीड बढ़ नहीं रही है, स्पीड घट नहीं रही है, है ना, तो एक चर्चा और निकल के आती है यहां से कि सर क्या एक्सेलरेशन हो रही है या नहीं हो रही है, है ना। तो उस चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे। पहले एक बार नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION की थोड़ी तहकीकात कर ली जाए कि नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION क्या है। तो नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION ये होता है बेटा कि अगर सोचो चांद चक्कर लगा रहा है धरती के आसपास और तेज हो जाए और तेज हो जाए और फिर धीरे भी हो जाए, तो ये हो गया रिटार्डेड मोशन चांद का, और ये हो गया एक्सेलरेटेड मोशन चांद का। <laughs> मतलब आप समझ रहे हो बात को कि उसने क्या कर दिया, अपनी सर्कुलर स्पीड को बढ़ा लिया, जिसको हम एंगुलर वेलोसिटी बोलते हैं। अभी चर्चा करेंगे सारी उस बारे में, एंगुलर वेरिएबल्स की चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो आप समझ में आई आपको बात। जैसे आप पंखा ऑन करते हो, पंखा ऑन करते हो तो पंखा ऑन करते हो तो क्या चार नंबर पर अगर पंखा है तो क्या बटन ऑन करते ही चार नंबर पर चलना चालू हो जाता है क्या? क्या चार नंबर पर सीधा चलना? नहीं, पहले एक नंबर पे चलता है, फिर दो पे, फिर तीन पे, फिर चार पे, फिर अपनी स्पीड पूरी प्रॉपर गेन करता है, फिर चार पर वो बढ़िया से चलता है, हवा हवा देता है अपने को, है ना। अच्छा पंखा बंद कर दो तो क्या होता है, तुरंत बंद हो जाता है, बटन बंद पंखा रुक गया, ऐसे होता है क्या? नहीं, बटन बंद करने के बाद क्या होता है, पंखा धीरे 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 रिटार्ड करता हुआ रुकता है, यानी अपनी एंगुलर स्पीड को कम करता हुआ रुकता है। पहले अपनी एंगुलर स्पीड को बढ़ाता है, है ना, जब जीरो से चार पर चलता है, फिर चार से जीरो पर आता है तो अपनी स्पीड को करता है, घटाता है, है क्या नहीं? तो ऐसे में, ऐसे में वो तो रोटेशनल मोशन कर रहा है, वो तो रोटेशन हो रहा है, लेकिन रोटेशन का एक पार्ट सर्कुलर भी हो रहा है। यानी अगर आप ब्लेड्स पर फोकस करो, सिर्फ सिर्फ ब्लेड का कोना देखो, सिर्फ ब्लेड का कोना देखो, तो वो जो ब्लेड का कोना है ना, वो ब्लेड का कोना कर, या कोई पेच अटका हुआ है मान लो उसमें, या कोई कीड़ा बैठा हुआ है उसके ऊपर, सोच लो कोई मक्खी है, मक्खी तो चलो उड़ जाएगी बेचारी, है ना, कोई ऐसा कीड़ा जो चिपक गया उसके ऊपर जाकर के, है ना, तो वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, या फिर आप एक काम करो, स्केच पेन लेकर के डॉट बना दो पंखे पे, व्हाइट कलर का पंखा, उस पर स्केच पेन लेकर के डॉट बना दो, ठीक है ना, बच्चा कर भी देता है और फिर स्टोरी में टैग कर देता है इंस्टाग्राम पे, सर देखो मैंने पंखे पर क्या कर दिया, डॉट लगा दिया, है ना। ऐसा नींव वालों ने किया था, जो ये अपने इनको जब फाउंडेशन वालों को मैंने पढ़ाया था तब। चलो छोड़ो, तो ब्लेड के कोने पर फोकस करो आप, तो ब्लेड का जो कोना है वो क्या करेगा, वो धीरे धीरे अपनी स्पीड को बढ़ाएगा और धीरे धीरे अपनी स्पीड, यानी वो एक CIRCULAR MOTION में घूमता हुआ दिखेगा। बेशक से पूरा पंखा रोटेट कर रहा है, मैं मान गया, एक एक्सिस के अबाउट के वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, लेकिन अगर सिर्फ एक कोने को अगर हम जज करें तो वो कोना CIRCULAR MOTION कर रहा है, एक कोना CIRCULAR MOTION कर रहा है। एक बार इसको पढ़ो जरा, क्या लिखा है भाई, ये लिखा है when an object moves along a circular path with uniform speed, ठीक है ना, अगर यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है, ठीक है, तो यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION है। अगर यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है तो यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION है, है ना। अब एक्सेलरेशन की चर्चा आती है कि यार एक्सेलरेशन है या नहीं है, एक्सेलरेशन है या नहीं है। तो मैं आपको एक बात बता दूं, चाहे यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION हो चाहे नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION हो, एक्सेलरेशन दोनों में होती है एक कॉमन वाली, उसका नाम है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। क्या नाम है? Centripetal acceleration. उसकी भी चर्चा लेकर के आया हूं मैं, उसका फॉर्मूला वॉर्मूला सब लेकर के आया हूं, ठीक है।
ठीक है, तो पहले मैं काम करता हूं, एक काम करता हूं, यहां लिखता हूं यूसीएम यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION, यहां लिखता हूं एनयूसीएम नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION, और सिर्फ चर्चा करते हैं एक्सेलरेशन पर। एक्सेलरेशन पर चर्चा करनी बहुत जरूरी है भाई, बच्चे को कंफ्यूजन रहता है बहुत ज्यादा, ठीक है ना। तो हम एक्सेलरेशन की चर्चा करेंगे। एक एक्सेलरेशन जो दोनों में कॉमन है वो है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। इधर भी होती है और इधर भी होती है, दोनों में होती है। सेंट्रीपिटल को कोई नहीं रोक सकता। जब जब CIRCULAR MOTION आएगा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल फोर्स आएगी ही आएगी। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल फोर्स आएगी ही आएगी। सर ये क्यों आती है? ये इसलिए आती है बेटा क्योंकि कोई ना कोई सेंटर से जरूर खींच रहा होता है जब कोई चीज गोल गोल घूमती है। सर समझाइए इसको, समझ नहीं आया। मून घूम रहा है धरती के आसपास, क्यों घूम रहा है? कोई केंद्र में है, कोई उस मोशन के, कोई उस सिस्टम के केंद्र में है जो खींच रहा है मून को। कौन खींच रहा है? धरती खींच रही है। धरती क्या लगा रही है? फोर्स ऑफ ग्रेविटी लगा रही है। इसलिए मून के ऊपर फोर्स ऑफ ग्रेविटी के चलते वो सेंट्रीपिटल फोर्स और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन एक्ट कर रही है। बात समझ में आई कुछ? तो सेंट्रीपिटल फोर्स, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है, है ना। अच्छा एक बात बताओ, वो जो ब्लेड का कोना है वो क्यों घूम रहा है? वो क्यों घूम रहा है? बीच वाला पार्ट घूमे तो घूमे भाई, मोटर बीच में लगी हुई है, ब्लेड का कोना क्यों घूम रहा है? तो ब्लेड का कोना इसलिए घूम रहा है क्योंकि भाई जुड़ा हुआ है, वो वो जुड़ा हुआ है, जुड़ा हुआ है तो टेंशन नॉर्मल जैसी इंटरनल फोर्सेस है उनके बीच में, समझ रहे हो ना। तो जो टेंशन है या जो, या जो नॉर्मल फोर्सेस अंदर एक्ट कर रही हैं, जो जिनसे जुड़ा हुआ है वो, जो मैकेनिकल फोर्सेस अंदर लग रही हैं, वो ही काम कर रही हैं। कैसा? सेंट्रीपिटल फोर्स वाला, ठीक है ना। अच्छा इलेक्ट्रॉन घूमता है ना न्यूक्लियस के आसपास, क्यों घूमता है भाई? क्योंकि न्यूक्लियस उसको खींच रहा है अपने केंद्र में, केंद्र में खींचने की कोशिश कर रहा है, खींच तो पाता नहीं क्योंकि पहले से इनर्शिया उसका गोल में चलने का बना हुआ, तो एक स्टेबिलिटी अचीव कर चुका है वो पहले ही, एक स्टेबिलिटी पहले ही इनर्शिया की वजह से अचीव हो चुकी है जिसको तोड़ना आसान नहीं है, ठीक है ना। तो ऐसे ही स्टेबिलिटी सोलर सिस्टम ने भी क्या कर रखी है, अचीव कर रखी है। इलेक्ट्रॉन्स ने भी क्या कर रखी है, एक अचीव कर, ऐसी एक एनर्जी अचीव कर रखी है जिसकी वजह से उनको घूमना पड़ता भी है, लेकिन अंदर केंद्र में गिरते भी नहीं है, केंद्र में गिरते भी नहीं है वो, है ना, न्यूक्लियस में गिरते भी नहीं है वो। आपने एक पत्थर लिया और रस्सी से लेकर के उसको घुमाया गोल गोल गोल, क्यों घुमा रहा पत्थर भाई? क्या जरूरत है पत्थर घूमने की? निकल जाए अपना, ऐश करे जाके, उड़ जाए जाकर के, क्यों घूमता है? इसलिए घूमता है क्योंकि रस्सी के अंदर टेंशन है, वो टेंशन जनरेट कर रही है किसको? किसको? सेंट्रीपिटल फोर्स को। तो सेंट्रीपिटल फोर्स यानी सेंट्रीपिटल फोर्स से ही एक्सेलरेशन आएगी ना भाई। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो किस कारण से है? वो किसी भी फोर्स के कारण से हो सकती है। फ्रिक्शन भी लगा सकता है सेंट्रीपिटल फोर्स, नॉर्मल भी लगा सकता है सेंट्रीपिटल फोर्स, मैकेनिकल कोई भी फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स बन सकती है, कोई भी फोर्स। अब इलेक्ट्रॉन को कौन खींच रहा है भाई केंद्र में? प्रोटॉन खींच रहा है, यानी न्यूक्लियस खींच रहा है। क्यों खींच रहा है न्यूक्लियस? इसलिए खींच रहा है क्योंकि भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रही है, electrostatic force of attraction, electromagnetism वाली फोर्सेस है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स बोल सकते हो उसको आप, ठीक है ना। एक चार्ज को फेंका, एक चार्ज को फेंका यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, वो गोल गोल घूमता है। क्यों घूमता है? मैग्नेटिक फोर्स लग रही है केंद्र में। तो कोई भी फोर्स क्या कर सकती है? सेंट्रीपिटल फोर्स की तरह एक्ट कर सकती है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स तो दोनों केस में है भाई, यूनिफॉर्म सर्कुलर में भी और नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION में भी। सर फिर दोनों में विभिन्न बात क्या है, भिन्नता क्या है दोनों में, अलग अलग बातें क्या है दोनों में? तो अलग अलग बात यह है भाई कि यहां पर एक एक्सेलरेशन और होती है जिसका नाम है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और इस टेंजेंशियल एक्सेलरेशन की वजह से एक एक्सेलरेशन का और जन्म होता है जो कि केंद्र में रहने वाली होती है, उसका नाम है एंगुलर एक्सेलरेशन। यानी एक एक्सेलरेशन और आ गई भाई, एक एक्सेलरेशन और आ गई, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो भाई यहां पर एक ही है, यहां पर तीन तीन है, यहां पर एक एक्सेलरेशन है केवल सेंट्रीपिटल, यहां पर तीन तीन है, सेंट्रीपिटल भी है, टेंजेंशियल भी है, और टेंजेंशियल के चलते एंगुलर भी आती आती है। टेंजेंशियल ना आए तो एंगुलर नहीं आती। <laughs> अभी सबकी चर्चा करेंगे, ठीक है। एक बार फॉर्मूला और लिख देता हूं मैं, कुछ बच्चों को पहले से फॉर्मूला पता होता है इसलिए। सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला होता है बेटा, सेंट्रीपिटल फोर्स का नहीं लिख रहा, एक्सेलरेशन का लिख रहा हूं, मुझे मत पकड़ना भाई फोर्स का फॉर्मूला क्यों लिख दिया आपने, एक्सेलरेशन क्यों लिख दिया, एक्सेलरेशन का ही लिख रहा हूं, उसी की चर्चा चल रही है यहां पर, ठीक है ना। तो वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है, V square by R, V speed से अगर कोई चीज चल रही है, वी स्पीड से अगर कोई चीज घूम रही है तो स्क्वायर करके डिवाइड बाय द रेडियस, ये रेडियस है, जिस रेडियस में वो घूम रही है उसकी रेडियस है ये, ठीक है ना। वी स्पीड से घूम रहा है, आर रेडियस पर घूम रहा है, तो ये वी स्क्वायर बाय आर क्या होगी, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगी। वो यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है, ठीक है। टेंजेंशियल क्या होती है भाई? तो टेंजेंशियल तो जो पीछे से पड़ रही है वो है, टेंजेंशियल जो पीछे से पड़ रही है वो है, वो होती है डीवी बाई डी टी, ठीक है ना, डीवी बाई डी टी ये होती है, है ना, differentiation of velocity with respect to time. तो एक्सेलरेशन टेंजेंशियल वाली, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, और इस टेंजेंशियल एक्सेलरेशन के चलते जो एंगुलर एक्सेलरेशन आती है वो होती है अल्फा, वो होती है अल्फा, ठीक है। तो वो होती है a is equal to R alpha, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है ना। ये टेंजेंशियल वाली है, तो टेंजेंशियल वाली यही आ गई, यही वाली यही है, ये वही है, और अल्फा वो रही अपनी वाली एंगुलर। तो एंगुलर निकालनी है तो क्या कर लो, इसको रेडियस से डिवाइड कर दो, इसको रेडियस से डिवाइड कर दो, तो ये तीनों फॉर्मूले हैं। और ये तो अपनी सेंट्रीपिटल है ही प्यारी, हमारी प्यारी सेंट्रीपिटल, जो कि क्या होती है, V square by R, V square by R, ठीक है। अब सर ये अल्फा वल्फा की चर्चा कर ही लो, बहुत देर हो गई है, चलो कर लेते हैं भाई चर्चा, है ना। तो भाई ये आ गया आपका कॉन्सेप्ट एंगुलर वेलोसिटी का। देखो क्या होता है, देखो क्या होता है। सपोज करो, सपोज करो आप एक पार्क में गए, है ना, और आपका कोई छोटा सिबलिंग, छोटा भाई छोटी बहन या कजन वजन, जो भाई बहन नहीं है कोई बात नहीं, अगर कोई कजन है, ठीक है ना, सोचो वो एक सर्कुलर पार्क के चक्कर लगा रहा है और आप केंद्र में खड़े हो, आप सेंटर पे खड़े हो, है ना, और वो क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है सर्कुलर पाथ के, बढ़िया से, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, और आप उसको देखे जा रहे हो, बस ऐसे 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 देखे जा रहे हो आप उसको, ऐसे ही करोगे ना भाई, वो चल रहा होगा और आप इसको ऐसे ऐसे देख रहे होगे, यही कर रहे होगे ना आप। तो मुझे एक बात बताओ, वो जो चल रहा है बच्चा, है ना, जो आपका भाई बहन जो भी है सिबलिंग, वो जो आपका चल रहा है कजन, है ना, जो आपका, जो वो भाई भाग रहा है, है ना, वो तो कर रहा है circular motion, वो तो कर रहा है circular motion, लेकिन वो आपकी आईज पर, ध्यान से सुनना, वो आपकी आईज पर एक एंगल सबटेंड कर रहा है for a period of time.
है ना, मतलब यहाँ से यहाँ आ गया मान लो वो, तो मैं ऐसे देखूँगा और फिर ऐसे देखूँगा, तो मेरी तो मुंडी घूमी ना, मेरी तो मुंडी ने एंगल घुमाया ना, मेरी मुंडी ने क्या घुमाया, मेरी मुंडी ने एंगल घुमाया। इस एंगल घुमाने को बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करना। क्या बोलते हैं इसको? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट करना। यहाँ से समझाता हूँ अब। मान लीजिए भाई कजन यहाँ है और आप यहाँ खड़े हो, है ना, दिस इज यू, ये आप हो, ये आप हो जो सेंटर पे खड़े हो, ये कजन है या भाई बहन है जो भी है, है ना, वो यहाँ है, है ना। अब वो यहाँ से यहाँ चल के गया, तो यार वो बेचारा तो डिस्टेंस चल रहा है ना यार, वो तो डिस्प्लेसमेंट कर रहा है ना कुछ ना कुछ विद रिस्पेक्ट टू टाइम, उसको क्या पता तुम क्या कर रहे हो, उसको क्या पता कि अंदर क्या हो रहा है, है ना। लेकिन अंदर ही अंदर वो क्या कर रहा है, अंदर ही अंदर वो एक एंगल को ट्रेवर्स कर रहा है, एक एंगल को स्वीप कर रहा है, एक एंगल का पोचा लगा रहा है वो, है ना, एक एंगल का वो क्या लगा रहा है, पोचा लगा रहा है। उस एंगल को बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। ये भाई तो कर रहा है लीनियर डिस्प्लेसमेंट, यहाँ से यहाँ जो कर रहा है, है ना, यहाँ से यहाँ जो कर रहा है वो तो लीनियर डिस्प्लेसमेंट है, जिसको आप आर्क लेंथ बोलते हो मैथ के अंदर, है ना। मैथ्स के अंदर आप इसको क्या पढ़ते हो, ये तो आर्क लेंथ है, है ना, ये रेडियस है, आर रेडियस है ये, है ना, और ये जो एंगल सबटेंड कर रहा है ये थीटा है, ठीक है। तो इनके बीच का एक, एक रिलेशन निकल के आता है, L is equal to R theta. I hope आपने ये रिलेशन देखा हुआ होगा मैथ्स के अंदर, टेंथ क्लास में दिखा देते हैं यार ये रिलेशन तो, ठीक है ना। L is equal to R theta, है ना, L is equal to R theta. ये हो गई, ये हो गई आपकी लीनियर डिस्प्लेसमेंट, है ना। जो वो बच्चा चल रहा है बेचारा, बच्चा तो चल रहा है ना कहीं ग्राउंड पर, कहीं दौड़ रहा है ना, वो तो ग्राउंड पर, वो तो रास्ता कवर कर रहा है ना, वो आपका एल हो गया, आर्क लेंथ बोलते हैं जिसको, आर हो गई रेडियस, ये रेडियस है, है ना, और ये हो गया आपका एंगुलर। क्या आपकी मुंडी कितनी घूमी है उसको देखने के चक्कर में, उसको देखने के चक्कर में यहाँ से यहाँ ये जो, ये जो एंगल घुमा है, है ना, इसको बोलेंगे क्या, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, है ना, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। तो एक circular motion होता है तो भैया ये सब चीजें तो आती है, एक circular motion को पढ़ना है तो ये सब चीजें तो आएँगी, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट भी आएगी, ठीक है ना। अब, अब इसको डिवाइड कर दो टी से बोथ साइड्स, इसको टाइम से डिवाइड कर दो बोथ साइड्स, तो जब यहाँ डिवाइड होगा, है ना, टाइम से, तो डिस्प्लेसमेंट टाइम से डिवाइड होते ही वेलोसिटी बन जाती है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट टाइम से डिवाइड होकर के बन जाती है एंगुलर वेलोसिटी। क्या बन जाती है? एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है ना। तो जैसे ही लीनियर डिस्प्लेसमेंट टाइम से डिवाइड हुई तो बन गई लीनियर वेलोसिटी, है ना। इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे लीनियर वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी, ठीक है, इज इक्वल टू आर तो रेडियस है, है ना, और थीटा को टाइम से डिवाइड करेंगे तो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा एंगुलर वेलोसिटी, यानी ओमेगा, यानी ओमेगा, ठीक है। दिस इज एंगुलर वेलोसिटी जिसकी चर्चा चल रही है, जिसकी चर्चा चल रही है, यही है एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है, ओमेगा, ओमेगा। एक बात का और ध्यान रखना कि इसको रेडियन के अंदर कैलकुलेट करते हैं, रेडियन से डिग्री में कन्वर्जन आई होप आपको आता होगा यार, ये तो करवाने की जरूरत मुझे नहीं पड़ेगी, ठीक है। रेडियन के अंदर कैलकुलेट होता है, तो जब रेडियन को टाइम से डिवाइड यानी थीटा को टाइम से डिवाइड कर देंगे तो ओमेगा बन जाएगा radian per second, radian per second बन जाएगा ये, बिल्कुल सही बात है यार, क्या दिक्कत है, रेडियन पर सेकंड, डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड करते हैं तो मीटर पर सेकंड, रेडियन को टाइम से डिवाइड करेंगे तो रेडियन पर सेकंड, है ना। इतना आपको यूनिट आता है, है ना। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो सर CIRCULAR MOTION के अंदर तो ये भी आया, चाहे वो यूनिफॉर्म हो चाहे वो नॉन यूनिफॉर्म हो, वेलोसिटी तो आएगी ना, चलना तो पड़ेगा ना भाई। मोशन का मतलब क्या है, चलना तो पड़ेगा एटलीस्ट। ये तो जीरो नहीं हो सकती ना, ये तो जीरो नहीं हो सकती ना, ये जीरो नहीं हो सकती ना, ये तो होगा ही होगा। सर एक्सेलरेशन की बात तो करो। तो भाई इसको अगर तूने एक बार और टाइम से डिवाइड कर दिया ना, इसको एक बार और अगर तूने टाइम से डिवाइड कर दिया ना, तो तुझे मिल जाएगी एक्सेलरेशन। इसको एक बार और टाइम से डिवाइड कर देते हैं, है ना, चेंज इन वेलोसिटी को वैसे टाइम से डिवाइड करते हैं, है ना, तो क्या बन जाती है, तो मिल जाती है अपने को एक्सेलरेशन, है ना। और ये वही वाली टेंजेंशियल एक्सेलरेशन ही है, या जिसको लीनियर एक्सेलरेशन भी बोल सकते हो आप, ठीक है, लीनियर भी बोलते हैं, टेंजेंशियल भी बोलते हैं, एक ही बात है दोनों, ठीक है। और इज इक्वल टू करेंगे तो रेडियस इंटू ओमेगा को टाइम से डिवाइड कर अगर आप कर दोगे, है ना, अगर एंगुलर वेलोसिटी भी टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होने लगी, जैसे पहले धीरे धीरे घूम रहा था फिर तेज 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 घूमने लगा, या फिर पहले तेज घूम रहा था फिर धीरे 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 घूमने लगा, यानी ओमेगा चेंज हो रहा है, ओमेगा चेंज हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो इसी को बोलते हैं अल्फा, इसी को बोलते हैं अल्फा। और ये जो नीले से मैंने लिखा है वो जानबूझ के लिखा है, क्योंकि भाई ये, ये नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION में ही आएगा, यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION में ये नहीं आएगा। याद कर रहे हो, याद कर रहे हो, ये कहां आया, ये कहां आया, ये नॉन यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION में आया भाई। CIRCULAR MOTION में सिर्फ सेंट्रीपिटल ही होती है और कोई नहीं होती, और वहां सेंट्रीपिटल तो होगी ही होगी, ये भी होगी, स्पीड बढ़ भी रही है घट भी रही है क्योंकि, ठीक है ना। और यही सारी चीज जो यहां लिखी हुई है ना, ये मैंने यहां लिख दी है, तो आप ये लिखना चाहो ये लिख लो, ये लिखना चाहो जो मर्जी लिख लो आप, ठीक है, ये आपकी मर्जी है। ओके, सेंट्रीपिटल फोर्स की बात मैंने आपसे कर ली, ठीक है, कि भाई सेंटर की तरफ कोई फोर्स लग रही होगी वही CIRCULAR MOTION को जन्म देती है, है ना, और वो जो एक्सेलरेशन जनरेट करती है उस एक्सेलरेशन का नाम है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। वो दोनों केस में होती है, यूनिफॉर्म में भी नॉन यूनिफॉर्म में भी, दोनों में होती है, ठीक है। पढ़ लेते हैं। एक बॉडी परफॉर्म कर रही है अगर CIRCULAR MOTION is acted upon by a force, उस पर एक फोर्स लगती है which is always directed towards the centre. इस बात का आपको नोट कर लेना है अपने पास, सेंटर की तरफ ही डायरेक्शन होती है, is called centripetal force. If a body of mass m is moving on, मतलब वही बात है भाई, देखो अगर acceleration v square by r है, है ना, तो आप जानते हो कि फोर्स होती है मास इनटू एक्सेलरेशन होती है ना भाई। एक्सेलरेशन की जगह वी स्क्वायर बाय आर रखो तो ये बन जाएगा F is equal to m v square by r. ये बन गई सेंट्रीपिटल फोर्स। फोर्स के लिए क्या करना होता है, एक्सेलरेशन को मास से मल्टीप्लाई करना होता है, बस फोर्स मिल जाती है अपने को, तो फोर्स मिल गई, ठीक है। तो लिखा हुआ centripetal force can be mechanical, electrical, magnetic, कुछ भी हो सकती है ये, ठीक है ना। अब ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होती है भाई, तो ऐसा है कि यार एक सूडो फोर्स का प्रिंसिपल होता है, ठीक है ना। कभी कभी हम सेंट्रीपिटल फोर्स को मानते हैं और उससे मान करके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, कभी कभी सेंट्रीफ्यूगल को मान करके करते हैं। तो आप किसी को भी मान करके कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दो में से कोई एक मानना भाई, ये नहीं कि दोनों एक साथ मान लो। इसकी चर्चा बस मैं ऐसे ही कर लेता हूं, ठीक है। जैसे आपने कभी झूला झूला हो CIRCULAR MOTION वाला, है ना, जिसमें आप ऐसे बैठ जाते हो, है ना, और ऐसे करके CIRCULAR MOTION में इस तरीके से वो झूला झूलता है, ऐसा करके वो झूला झूलता है। तो आपने देखा होगा जब बहुत ज्यादा स्पीड बढ़ जाती है ना, तो हमारी जो बैक होती है पीछे लग जाती है, ऐसे करके ऐसे लग जाती है, यानी हम बाहर की तरफ गिरने को होते हैं। अच्छा, आप लोगों ने सेंट्रीफ्यूज सुना होगा, एक मशीन जो होती है, है ना, जिससे ब्लड की टेस्टिंग करते हैं, या फिर आपने सेंट्रीफ्यूगेशन नाम का एक टेक्निक सुना होगा, is matter around us pure chapter number two class ninth के अंदर आपने पढ़ा होगा कि भाई एक सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक होती है जिसके अंदर से मक्खन को अलग किया जाता है लस्सी में से, है ना, बटर मिल्क में से बटर को अलग किया जाता है। वो जो टेक्निक है जिसको आप मथना बोलते हो, रिड़ना बोलते हो, है ना, मदानी लेकर के उसको ऐसे ऐसे करके रिड़ते हैं तो उससे मक्खन अलग हो जाता है। आप, आपके गाँव में आपने जरूर देखा होगा ऐसे मक्खन को अलग निकालते हुए, है ना, जो गाँव की औरतें होती है, माएँ और दादियाँ, ये सब ये काम करती हैं, है ना, तो मक्खन को अलग कर लेते हैं वो। तो वो जो टेक्निक है उसका नाम है सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक है। वो क्यों लगती है? वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से हो पाती है। अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है भाई, ये भी मास पे डिपेंड करता है, इसका भी फॉर्मूला कोई अलग नहीं है, M V square by R इसका फॉर्मूला है, ठीक है ना। इतनी ही चर्चा रखते हैं इसकी हम, ठीक है, बाकी कोई खास जरूरत है नहीं इसकी, जब पढ़ेगी तब देखेंगे इसको, है ना। ओके, नेक्स्ट चर्चा आती है PROJECTILE MOTION की। बेटा PROJECTILE MOTION एक टू डी मोशन है, ठीक है, PROJECTILE MOTION एक टू डी मोशन है। दो तरह के प्रोजेक्टाइल आपने पढ़ने हैं, एक पढ़ना है हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल जिसकी चर्चा मैं यहां कर रहा हूं, और जो अगली स्लाइड पर है वो है, वो है ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, ठीक है। तो जो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल होता है उसकी, उसके अंदर दो चीजें आपको गिवन होती हैं, एक तो आपको हाइट गिवन होती है, दूसरा आपको वेलोसिटी गिवन होती है। मतलब आप एक छत पर चढ़ गए, सपोज करना मैं जो बोल रहा हूं, आप एक छत पर चढ़ गए, चढ़ गए, ठीक है ना, और छत पर चढ़ने के बाद आपके पास क्या है, एक तो आपके पास हाइट अच्छी खासी क्योंकि आप छत पर चढ़े हुए हो, <laughs> तो एक तो आपके पास हाइट होगी। दूसरा क्या होगा आपके पास, दूसरा आपके पास होगा कि भैया ये जो मेरे हाथ में पेन है उसको कितनी तेज फेंकना है, उसको कितनी तेज फेंक, उसको आप एंगल पर नहीं फेंक सकते भाई, ये नहीं कर सकते आप, ये करोगे तो ऑब्लिक बन जाएगा। आपको बिना किसी एंगल के फेंकना है, उस चीज को आपने बिना किसी एंगल के फेंकना है, ठीक है। तो बिना किसी एंगल के फेंकोगे तो भाई मतलब स्ट्रेट फेंकोगे, बिल्कुल बिल्कुल स्ट्रेट फेंकोगे। और अगर बिल्कुल स्ट्रेट फेंकोगे तो इसके पास सिर्फ एक ही टाइप की वेलोसिटी होगी। अब ध्यान से सुनना, चर्चा वेलोसिटी की है, बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा है, ठीक है ना, चर्चा वेलोसिटी की और बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा है। इसके पास सिर्फ एक सीधी वाली वेलोसिटी ही होगी और सीधी वाली वेलोसिटी का नाम होता है हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, इसलिए इस प्रोजेक्टाइल का नाम भी क्या है, हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल, ठीक है ना, क्योंकि इसके पास कैसी वेलोसिटी है, सिर्फ एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी इसके पास है। सही बात है भाई, है ना। क्या इसके पास कोई वर्टिकल वेलोसिटी है? क्या ऐसे ऐसे करके फेंक रहा हूं, क्या ऐसे फेंक रहा हूं, क्या ऐसे फेंक रहा हूं? नहीं, मैं ऐसे फेंक रहा हूं, सीधा फेंक रहा हूं, मैं मैं इसको सीधा फेंक रहा हूं, मैं इसको ऐसे नहीं फेंक रहा, मैं इसको ऐसे नहीं फेंक रहा, मैं इसको ऐसे नहीं फेंक रहा। तो इसको मैंने कोई भी वर्टिकल वेलोसिटी नहीं दी, इवन वर्टिकल वेलोसिटी के लिए कोई कंपोनेंट तक नहीं दिया मैंने, तो मैं तो इसको सीधा फेंक रहा हूं, है ना, लेकिन फिर भी नीचे चली जाती है ये, देखा होगा आपने, इस तरह का पैराबोलिक पाथ होता है इसका। क्यों चली जाती है नीचे? इसलिए चली जाती है भाई नीचे क्योंकि क्योंकि एक एक्सेलरेशन है जो हमेशा नीचे की तरफ लग रही है। ये फ्री फॉल का एक्सटेंडेड वर्जन है, ऐसा समझ लो। ये फ्री फॉल पार्ट टू है। फ्री फॉल पढ़ा था ना हमने कल, उसी का ये पार्ट टू है, ठीक है ना। नीचे की तरफ क्या एक्ट करनी स्टार्ट कर देती है बेटा? एक्सेलरेशन जी एक्ट करनी स्टार्ट कर देती है। तो वो जी क्या करेगी? वो जन्म देगी किसको? वेलोसिटी को। कौन सी वेलोसिटी को? वर्टिकल वेलोसिटी को। तो थोड़ी देर बाद जब ये पार्टिकल चल करके थोड़ा सा आगे पहुंचेगा ना, यहां पहुंचेगा ना, तो इसके पास यू तो ऐसी की ऐसी रहेगी, ठीक है ना। जो इसके पास यू था, जो जिस यू से हमने इसको फेंका था, वो तो ऐसे कैसे रहेगा, उसको कुछ नहीं होगा, उसको कुछ नहीं होगा, वो तो ऐसे, क्योंकि इस तरफ को कोई एक्सेलरेशन नहीं है ना यार, एक्स एक्सिस की तरफ कोई एक्सेलरेशन नहीं है ना। एक्सेलरेशन होती तो ये वाली वेलोसिटी चेंज होती भी, यू चेंज क्यों होगा बताओ? यू तो वही रहेगा, यू तो थोड़ी देर आगे आगे भी वही रहेगा, यू तो थोड़ा आगे भी वही रहेगा, यू तो थोड़ा आगे भी वही रहेगा, क्योंकि इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है ना यार जो इसको घटा सके या बढ़ा सके। तो यू को बढ़ाने का और यू को घटाने का कोई साधन ही नहीं है हमारे पास। हमारे पास लेकिन नीचे वाली वेलोसिटी को बढ़ाने का साधन है, और वो साधन है जी। वो ये साधन है और ये साथ देगा किसको? वेलोसिटी को साथ देगा, और नीचे की तरफ एक वर्टिकल वेलोसिटी आनी स्टार्ट हो जाएगी। पहले छोटी आएगी, फिर भी लगे जाए, थोड़ी बड़ी हो जाएगी, फिर भी लगे जाए और थोड़ी बड़ी हो जाएगी, फिर भी लगे जाए और थोड़ी बड़ी हो जाएगी, तो ये बढ़ती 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 जाएगी। समझ रहे हो ना? तो इसलिए एक ऐसा पैराबोलिक पाथ ये, ऐसा पैराबोलिक पाथ ये एक्वायर करेगा कुछ इस तरीके से, है ना, कुछ इस तरीके से। दोनों का जो रिजल्टेंट होता है, है ना, पढ़ा था ना, A square plus B square plus two A B cos theta, उसके एवज में चल करके ये इस पाथ को लेगा, इस पैराबोलिक पाथ को ये लेगा, ठीक है। अब सर इसके अंदर काम की बातें क्या हैं? काम की बातें ये हैं कि भाई एक तो कितनी दूर फेंका ये निकालना, ठीक है, और कितना टाइम लगा गिरने में वो निकालना। तो दो काम निकालने हैं आपने, दो बातें निकालनी है, एक आपने रेंज निकालनी है, एक आपने टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है। क्या बोला? रेंज और टाइम ऑफ फ्लाइट। तो पहला है रेंज, रेंज निकालें, ठीक है। मैं डिराइव कुछ नहीं कर रहा, सीधे फॉर्मूले लिख रहा हूं, ठीक है, क्योंकि डिराइव करने का टाइम भाई नहीं होता है, है ना, समझा करो, है ना। तो एक तो रेंज निकालनी, एक टाइम फॉल निकालना है, ठीक है। तो भैया ऐसा है कि रेंज निकालने के लिए आपको चाहिए हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी। क्यों सर वर्टिकल क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि वर्टिकल तो इसको नीचे लाने में हेल्प कर रही होगी ना यार, हॉरिजॉन्टल ले जाने में तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी चाहिए अपने को। सही बात है सर, सही बात है सर, क्या बात बोली आपने, बिल्कुल ठीक बात बोली है भाई, है ना। आगे बढ़ाने के लिए तो आगे वाली वेलोसिटी सहायक होगी, नीचे ले जाने वाली वेलोसिटी आगे बढ़ाने में कैसे सहायक होगी भाई? नीचे ले जाने वाली वेलोसिटी यानी ये जो ये जो हरी वाली दिखाई है मैंने, है ना, ये जो मैंने आ, क्या बोलते हैं यू वाई दिखाई है, यू वाई बोलेंगे, फिर इसको बाद में वी वाई बोलना स्टार्ट कर देंगे, फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी ना फिर ये कभी, है ना। तो ये जो वी वाई है, ये जो वाई की तरफ वेलोसिटी है, ये नीचे जाने में थोड़ी, नीचे जाने में सहायक होगी ना, आगे बढ़ाने में सहायक थोड़ी होगी। आप बात को समझ रहे हो, है ना। तो इसीलिए इसलिए रेंज जो होगी ना वो होगी u जो कि हॉरिजॉन्टल वाली है, है ना, जो कि हॉरिजॉन्टल वाली है, इनटू टाइम ऑफ फ्लाइट। अरे डिस्टेंस ही तो है range, distance is equal to speed into time ही तो करना पड़ेगा, और क्या करना पड़ेगा यहां? सोचो सोचो, speed is equal to distance upon time, distance equal to speed into time. Speed कितनी है? यू है, और टाइम कौन सा है? ये टाइम ऑफ फॉल है, टाइम ऑफ फ्लाइट बोल दे इसको, टाइम ऑफ फॉल बोल दे इसको, बात एक ही है। टाइम ऑफ फ्लाइट लिख देते हैं, अच्छा लगता है थोड़ा, फ्लाइट उड़ता हुआ जा रहा है ना, PROJECTILE उड़ता हुआ जा रहा है। फॉल बोलेंगे अबे गिर रहा है तू तो, अरे गिर रहा है बे जा, है ना, इसलिए टाइम ऑफ फ्लाइट कह देते हैं इसको, तो ज्यादा अच्छा लगता है, है ना। ये होता है under, under the root two H by G, ठीक है। इसी को जाकर के आप यहां मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये बन जाएगा ये, ये रेंज का फॉर्मूला है, ठीक है। You into T से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है ना, और ये two H by G time आ जाएगा। ऐसे ही, ऐसे ही हम लोग चर्चा करते हैं किसकी, ओब्लीक PROJECTILE की। ओब्लीक PROJECTILE का मतलब क्या है कि आपने एक, एक वेलोसिटी को ऐसे फेंका, किसी you velocity से ऐसे फेंका जो कि थीटा एंगल पर था, थीटा एंगल पर था, ठीक है। एक्स एक्सिस पर वो बना you cos theta. अरे अभी कंपोनेंट लेने सिखाए थे, याद करो, अभी अभी सिखाए थे कंपोनेंट लेने पीछे ही, है ना। अगर एक्स की तरफ बनेगा तो बनेगा you cos theta और इस तरफ बनेगा तो बनेगा you sine theta, है ना। तो इस PROJECTILE के पास दोनों तरह की वेलोसिटी होती है, इसके पास हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी है और वर्टिकल वेलोसिटी भी है, दोनों वेलोसिटी है इसके पास। सर बहुत बढ़िया, मजा आ गया सर, मजा आ गया सर। इसके पास तो एक ही थी, इसके पास तो एक ही थी, वो तो दूसरे वाले ने तो बाद में जन्म लिया ना, दूसरे वाले ने तो बाद में जन्म लिया ना, हमने तो एक ही दी थी उसको, है ना। ठीक है सर, यहां पर अपने को गिवन क्या क्या होता है, गिवन बताओ। पहले आपने वहां भी गिवन बताया था, यहां भी गिवन बताओ। तो मुझे एक बार बताओ, आप धरती पर खड़े हो और धरती से आपने एक बॉल ली और आपने बॉल फेंक के मारी, तो आपके पास क्या क्या होना चाहिए? आप धरती से धरती पर मार, मा, देखा ना, लैंड टू लैंड मिसाइल बोलते हैं जिसको, है ना, धरती से धरती को मारती है वो, मारक क्षमता उसकी निकालते हैं, तो मारक क्षमता मतलब होता है रेंज निकालना, ठीक है। तो यहां पर असल में दो चीजें गिवन होती है बेटा, एक होता है यू और एक होता है थीटा, बस बस कितनी स्पीड से फेंका ये पता होता है, कितने एंगल पर फेंका ये पता होता है, दो बातें पता होती है अपने को। सर फिर निकालना क्या क्या होता है बेटा, तीन चीजें निकालनी होती हैं इससे। यहां पर कितनी चीजें निकाली थी, यहां पर दो, दो चीजें दी थी, है ना, एक तो यू पता था अपने को, एक यू पता था और एक एच पता था। यू और एच से हमने रेंज और फ्लाइट निकाला, टाइम ऑफ फ्लाइट निकाला। यहां पर अपने को तीन बातें निकालनी होती है, अपने को रेंज निकालनी होती है, है ना, मारक क्षमता कितनी है, समय कितना लगेगा गिरने में यानी टाइम ऑफ फ्लाइट, है ना, कब तक उड़ान भरेगा आपका PROJECTILE वो। तीसरा मैक्सिमम हाइट कितनी होगी, मैक्सिमम हाइट कितनी होगी, ये तीन चीजें हैं, ठीक है। तो ये तीन चीजें निकालनी होती है। मैक्सिमम हाइट का मतलब यहां जब ये पहुंचेगा, भाई उड़ेगा उड़ेगा, उड़ता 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 जाएगा, हवा में उड़ता जाए, है ना, वो projectile जिसके पास सिर्फ सिर्फ और सिर्फ हाइट पर जाकर के u cos theta की ही वेलोसिटी होगी, u sin theta नहीं होगी। सवाल है क्यों? जब ये मैक्सिमम हाइट पर है तो सिर्फ u cos theta ही क्यों है इसके पास, और ये u cos theta तो वही है जो शुरू में दिया था। बिल्कुल सही बात है, मैं आपको शुरू से बात बोल रहा हूं कि भाई इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, एक्स एक्सिस के अलोंग कोई एक्सेलरेशन नहीं है। नेगेटिव के मतलब नेगेटिव एक्स भी वही बात होती है भाई, है ना, एक्स के अलोंग या नेगेटिव एक्स के अलोंग एक ही बात है, ठीक है। ये मत समझना कि नेगेटिव एक्स के नहीं है या पॉजिटिव एक्स के नहीं है, वो एक ही बात है, है ना। एक्स एक्सिस के अलोंग कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है, तो क्या कभी इस u cos theta में चेंज आएगा? नहीं आएगा। एक्सेलरेशन ही तो वेलोसिटी में चेंज लाती है मेरे भाई, एक्सेलरेशन ही तो वेलोसिटी में चेंज लाती है, तो भाई u cos theta में कभी चेंज नहीं आएगा, ठीक है, u cos theta में कभी चेंज नहीं आएगा। सर क्या u sin theta में चेंज आएगा? बिल्कुल आएगा भाई, बिल्कुल आएगा, क्योंकि u sin theta को काटने वाला कौन है? U sin theta को काटने वाला g है, जो कि नीचे लग रहा है, जो कि नीचे लग रहा है। पहले इसको रिटार्ड करवाएगा वो, क्योंकि वो तो नीचे लग रहा है, वेलोसिटी ऊपर है, वेलोसिटी ऊपर जी नीचे, वेलोसिटी ऊपर जी नीचे, वेलोसिटी ऊपर जी नीचे, वेलोसिटी ऊपर जी नीचे, करते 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 u sin theta decrease होता जाएगा, क्योंकि नीचे से कौन लग रही है? एक्सेलरेशन लग रही है, तो u sin theta पर उसका प्रभाव पड़ेगा, है ना, वर्टिकल वेलोसिटी पर उसका प्रभाव पड़ेगा। वर्टिकल वेलोसिटी धीरे धीरे धीमे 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 होते होते यहां हो जाएगी zero. There will be no u y here, यहां पर कोई वी वाई या यू वाई नहीं होगा, ठीक है ना। वर्टिकल वेलोसिटी कोई नहीं होगी, कहने का मतलब है इस हाइट पर कोई वर्टिकल वेलोसिटी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि सारी की सारी खत्म हो चुकी होगी। सर फिर अब क्या होगा? अब ये होगा बेटा कि u cos theta तो इसके पास है ना, ये थोड़ा सा आगे और बढ़ेगा, और ग्रेविटी अभी भी एक्ट कर रही है, है ना, तो नीचे की तरफ फिर से एक वेलोसिटी को जन्म देगी ये, है ना, तो नीचे की तरफ वेलोसिटी आनी स्टार्ट हो जाएगी, और वो बढ़नी भी स्टार्ट हो जाएगी, बढ़नी भी स्टार्ट हो जाएगी, बढ़नी भी स्टार्ट हो जाएगी, यहां पहुंचते पहुंचते वो मैक्सिमम होगी। बात समझ में आ गई होगी आपको, ठीक है ना। यहां पर, यहां पर पहले यहां मैक्सिमम रही होगी, फिर घटेगी, फिर और घटेगी, फिर और घटेगी, और घटेगी, और घटेगी, या पहुंच तक पहुंचते पहुंचते वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, है ना। लेकिन फिर वहां से नीचे की तरफ वेलोसिटी जन्म लेगी, जैसे यहां पर जन्म हो रहा था, जैसे यहां पर नीचे की तरफ वेलोसिटी का जन्म हो रहा था, वैसे यहां भी जन्म होना स्टार्ट हो जाएगा वेलोसिटी का दोबारा से, और यहां आते आते मैक्सिमम वेलोसिटी उसकी होगी, ठीक है। तो तीन फॉर्मूले हैं भाई, तीन फॉर्मूले हैं जो आपने याद करने हैं, है ना, समझा मैंने आपको दिया, तीन फॉर्मूले आपने याद करने हैं, यू और थीटा से निकला हुआ रेंज, टाइम ऑफ फ्लाइट और हाइट, ये रहे वो तीन फॉर्मूले। फ्लाइट निकालने का two u sine theta by g, मैं डिराइव कर सकता हूं इसको, पंद्रह मिनट लग जाते हैं उसमें, दस, दस मिनट लग जाएंगे कम से कम उसके अंदर, पंद्रह तो नहीं दस मिनट लग जाएंगे, है ना। तो टाइम को खोटी ना करते हुए, है ना, मैं मानता हूं कि आप लोगों ने ये करे होंगे अगर आपने साइंस लिया तो, नहीं लिया तो भाई आप याद कर सकते हो हाल फिलहाल इसको, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले हैं, ठीक है। T is equal to two u sine theta by g, h is equal to u square sine square theta by two g, और आर यानी range is equal to u square sine two theta by g, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले हैं, रेंज का, हाइट का और टाइम का। ये तीनों फॉर्मूले लिख लो, नोट कर लो, टैटू कर लो, जहां मर्जी बना लो, लेकिन ये तीनों फॉर्मूले आपको काम आने वाले हैं।
कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं भैया, क्या कहना चाह रहा है ये। कह रहा है we drop down a ball from a roof at the same time through another ball in horizontal direction, then both the balls will strike the earth simultaneously. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा पॉइंट है ये, है ना। क्वेश्चन की फॉर्म में आ जाता है ये। ये कहता है पता है क्या, ये कहता है भाई अपने पास दो गेंद है, ये गेंद नंबर वन, ये गेंद नंबर टू, दो गेंद है अपने पास, ठीक है। इसको हमने खाली ड्रॉप किया है, नीचे की तरफ छोड़ दिया इसको, वन वाली को, वन वाली को ड्रॉप किया, तो ये धीरे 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 नीचे आके गिरेगी, ये ग्राउंड है, धीरे धीरे नीचे आके गिरेगी। और एक को हमने इस तरफ कोई वेलोसिटी दी है, let us suppose, let us suppose इसको, चलो विश्व अविश्वसनीय 200 मीटर पर सेकंड गोली, बंदूक की गोली मारी ऐसे ठीक है ना, टच करके गोली मारी और बंदूक छूट भी गई, सोचो, और ये सब साइमल्टेनियस एक साथ हुआ है, ये गोली लगी भी, डर के मारे छूट भी गई <laughs> है ना। कैडेट नया नया गया था पहली बार ट्रेनिंग करने के लिए, ठीक है, गोली चला रहा था, पहली पहली बार गोली पकड़ी थी, ठीक है ना, और चलाती क्या हुआ, हवा निकल गई, <laughs> तो गोली तो बाहर निकली 200 की स्पीड से और गन हाथ से छूट गई, तो गन गिर रही है नीचे और गोली जा रही है आगे, गोली जा रही है आगे, ठीक है ना। तो बड़ा ही मशहूर क्वेश्चन है ये, और उम्मीद करता हूं आप सभी को पता होगा कि दोनों सेम टाइम पे नीचे आएंगे, दोनों सेम टाइम पे नीचे आएंगे। क्यों सर सेम टाइम पे क्यों नीचे आएंगे? क्योंकि टाइम जो है ना, टाइम जो है ना वो वर्टिकल वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं करता। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यानी जो 200 मीटर था ना, वो रेंज देगा, वो रेंज देगा। टाइम कौन देगा? टाइम देगा वर्टिकल वेलोसिटी हमेशा, टाइम देगा हमेशा वर्टिकल वेलोसिटी, टाइम देगा हमेशा vertical displacement, vertical velocity, vertical accel, जो मर्जी कहते रहो, लेकिन वर्टिकल बातें करनी पड़ेंगी आपको टाइम के अंदर, वर्टिकल बातें करनी पड़ेंगी आपको टाइम के अंदर, ठीक है ना। तो यहां पर पहली गेंद को, मतलब बंदूक को, क्या कोई वर्टिकल वेलोसिटी ऐसे पटक के मारा था क्या बंदूक को? मेरे से नहीं चल रही यार, ऐसे तो नहीं किया ना भाई कभी, फौजी नहीं कर सकता ऐसा, फौजी नहीं हो सकता वो, कैडेट नहीं हो सकता वो जो ऐसे गन को ऐसे पटक के नीचे मार दे, नहीं करेगा वो कभी भी ऐसा, है ना, माथे को चूम करके रखेगा वो तो, है ना, सही बात है ना भाई। तो जो बंदूक है वो तो छूट गई ना हाथ से, तो नीचे की तरफ कोई वेलोसिटी नहीं दी थी, यानी वर्टिकल वेलोसिटी जीरो थी, यू वाई जीरो था। अच्छा एक बात बताओ, गोली को भी सीधा मारा था कि ऐसे मारा था या ऐसे मारा था? कोई वर्टिकल वेलोसिटी तो नहीं दी थी ना उसको, ऐसे तो नहीं दी थी दोस्तों, ऐसे तो नहीं दी थी दोस्तों, ठीक बात है ना भाई, सीधी दी थी ना, तो वर्टिकल वेलोसिटी इसके पास भी नहीं है, वर्टिकल वेलोसिटी इसके पास भी नहीं है, नीचे इसका भी यू वाई क्या है, जीरो है। जब दोनों का यू वाई जीरो है तो दोनों सेम टाइम पे आएंगे, इसमें कोई शक वाली बात ही नहीं है, है ना। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा कि वर्टिकल वेलोसिटी दोनों की जीरो ही है, हॉरिजॉन्टल उसकी हो तो हो भाई, रेंज ले, वो रेंज ले जा करके, ठीक है। ऐसी दूसरा वाला पॉइंट बड़ा बड़ा ही यूजफुल पॉइंट है, मैं आपको समझा देता हूं क्या है। ये ये है भैया कि अगर किसी भी किसी भी projectile को, ठीक है, अगर आपने थीटा से फेंका है तो मान लो वो यहां गया है, है ना, मैं थर्टी डिग्री मान लेता हूं इसको, तीस डिग्री, ठीक है, तो अगर आपने थीटा से फेंका है ना, तो अब नाइंटी माइनस थीटा से फेंको, आपने थीटा से फेंका, अब नाइंटी माइनस थीटा से फेंको, मतलब आपने तीस से फेंका, अब आप साठ से फेंको तो पता क्या होगा, ये साठ से ऐसे जाएगा, ये साठ से, ये साठ, ये साठ एंगल होगा ना भाई, ये सिक्सटी एंगल होगा ना, साठ से जाएगा ऐसे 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 करता हुआ, और ये सेम रेंज पे गिरेगा भाई। इसकी डेरिवेशन भी कराई जाती है, कर सकते हो आप खुद से, ठीक है, अगर आपको आती है तो, नहीं तो अपन इतना ही रखते हैं इसको, ठीक है। अगर आप कभी भी सप्लीमेंट्री एंगल्स, यानी एक एंगल थीटा और एक एंगल नाइंटी माइनस थीटा हो, उससे अगर आप फेंको तो रेंज आपको सेम मिलती है, ठीक है, यही लिखा हुआ है, horizontal range is same, same होगी कब, जब एक बॉडी को थीटा और 90 माइनस थीटा से प्रोजेक्ट किया जाएगा, यानी एक को 30 पे और एक को 60 पे का सेम ही रेंज लेकर के वो वहां उपस्थित होंगे, सेम ही रेंज दोनों की होगी। तीसरा वाला जो है वो कह रहा है कि कभी भी रेंज को मैक्सिमम करना हो अगर तो 45 डिग्री पर फेंको, ठीक है। रेंज मैक्सिमम जो होती है, आप में से कुछ बच्चे होंगे जो फिजिकल देते होंगे, फिजिकल के अंदर शॉर्ट पुट की ट्रेनिंग होती है, और अगर नहीं भी होती है ना तो आपको हो सकता है बातें पता हो, ठीक है, कि कभी भी आप, कभी भी आप गेंद को या किसी भी चीज को 45 डिग्री पर प्रोजेक्ट करोगे ना तो उसकी रेंज मैक्सिमम जाएगी। जेवलिन थ्रो अभी अपन ने देखा है किसको, नीरज चोपड़ा जी को, है ना, उन्होंने जो जेवलिन फेंका होगा पक्का 45 डिग्री पर फेंका होगा, आप चेक कर लेना, आप चेक कर लेना वो और किसी एंगल पर नहीं फेंके होंगे, वो 45 डिग्री के एंगल पर फेंके होंगे उसको, जेवलिन को, क्योंकि पता है भैया 45 डिग्री पर फेंकेंगे तभी मैक्सिमम रेंज उसकी पहुंचेगी, ठीक है ना। तो किसी भी तोप को दूर तक मारना हो अगर, है ना, मैक्सिमम दूर तक क्षति पहुंचानी हो अगर शत्रु को, दुश्मन को अगर नुकसान ज्यादा पहुंचाना हो अगर आपने, है ना, उसके, उसके बाड़े में अगर डालना हो गोला, है ना, तो मोरतार या जो आर्टिलरी होती है उसकी फायर 45 डिग्री पर करी जाती है, है ना, ताकि अंड बंड नुकसान हो यहां वहां, है ना, अगर टारगेट का नुकसान नहीं है, इधर उधर का नुकसान करना है तो ऐसे ही मार देते हैं, ठीक है ना, 45 डिग्री पर मारेंगे ताकि मैक्सिमम रेंज आए उसकी। तो मैक्सिमम रेंज क्या है, 45 डिग्री। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना। आइए क्वेश्चन करते हैं, पहले आप ट्राई करो, चलिए मैं करता हूं। एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट है जो कि मूव कर रही है सर्कुलर ऑर्बिट के अंदर, जिसकी रेडियस इतनी है। अरे ये तो कुछ भी क्वेश्चन नहीं है भाई, है ना, आसान क्वेश्चन से स्टार्ट करा होगा, है ना, आसान क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। रेडियस जो है वो कितनी है, four two two five zero kilometre. उससे गोल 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 एक सैटेलाइट घूम रही है, 24 घंटे में घूम लेती है। स्पीड बतानी है आपको, स्पीड क्या होती है यार, स्पीड होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम। सिंपल है, सिंपल है। डिस्टेंस कितना होगा 24 घंटे में, डिस्टेंस कितना होगा, two pi r, two into pi into r, r कितना है four two two five zero, four two two five zero upon में टाइम कितना है 24 घंटे है, तो 24 आपने नीचे रखा, इसको आप सॉल्व कर लो, बस आपका आंसर आ जाएगा किलोमीटर पर आवर में, और कुछ नहीं है इसके अंदर। सब्जेक्टिव क्वेश्चन था, ऐसे ही आपको झरोखा सा दिखाने के लिए। इसे करो भाई, चलो मैं करता हूं। एक एक्सेलरेशन निकालनी है आपको ट्रेन की जो कि कर्व्ड पाथ पर चल रही है। कोई ट्रेन ऐसी चल रही है, कुछ इस तरीके से कोई ट्रेन वर्क कर, आ, मतलब अपना मोशन कर रही है, यहां से यहां मोशन कर रही है ट्रेन, ठीक है। तो जिस रेडियस पर वो घूम रही है ना, कहीं ना कहीं रेडियस तो होगी ना उसकी, जो भी उसका पाथ होगा उसकी कहीं ना कहीं रेडियस होगी, वो रेडियस नौ मीटर की है, है ना, और ट्रेन जो घूम रही है वो चौवन मीटर पर सेकंड से घूम रही है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, एक्सेलरेशन निकालनी है। भाई यहां पर कौन सी एक्सेलरेशन की बात हो रही है, ये कैसा मोशन है, यूसीएम है या एनयूसीएम है ये? <laughs> ये यूनिफॉर्म circular motion है कि नॉन? अरे यूनिफॉर्म है भाई, यूनिफॉर्म है, क्यों क्यों शक करते हो खुद पे? ये यूनिफॉर्म है, सेम स्पीड से चल रही है ना, बोला तो। स्पीड अगर बढ़ती दिखे या घटती दिखे तो बोलेंगे भाई एनयूसीएम है, ये तो यूसीएम है, ये तो यूनिफॉर्म circular motion है, है ना। और यहां पर जो एक्सेलरेशन होती है वो एक ही होती है और वो होती है v square by r. V कितना है इसका, चौवन, फिफ्टी फोर इंटू फिफ्टी फोर है ना, अपॉन में क्या लेंगे, नौ लेंगे, ठीक है। तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, सिक्स फोर दा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव दा थर्टी और थ्री टू फोर हो गया है तो, है ना। ए आंसर आ गया, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्या तगड़ी एक्सेलरेशन मिल रही है भाई, देखो जरा। बढ़ते हैं आगे। If an object undergoes uniform circular motion, अगर एक यूनिफॉर्म circular motion हो रहा हो तो क्या बात हो सकती है? Acceleration remains uniform, velocity changes, speed changes, velocity remains uniform. देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी नहीं हो सकती, क्यों? क्योंकि वेलोसिटी तो एक वेक्टर क्वांटिटी है और दिशा बदले जा रही है। ध्यान से सुनना बेटा, जब भी circular motion होता है, जब भी circular motion होता है, कल भी मैंने ये चीज डिस्कस करी थी आपके साथ, है ना, तो उसकी वेलोसिटी यहां नॉर्थ है तो यहां उसकी वेलोसिटी जब पार्टिकल घूम के आएगा तो वेस्ट होगी, यहां साउथ होगी, यहां वेलोसिटी ईस्ट होगी, यहां नॉर्थ ईस्ट होगी, यहां नॉर्थ वेस्ट होगी, यहां आ, क्या बोलेंगे साउथ वेस्ट होगी, है ना, और यहां क्या होगी, यहां साउथ ईस्ट होगी। यानी दिशा तो पल पल बदल रही है, वेलोसिटी पल पल बदल रही है। वेलोसिटी यूनिफॉर्म कैसे कह दूं, वेलोसिटी यूनिफॉर्म कैसे कह दूं, ठीक है ना। तो इसीलिए वेलोसिटी रिमेन्स यूनिफॉर्म तो बात गलत है। स्पीड चेंज हो रही है क्या? नहीं, स्पीड चेंज नहीं हो रही, यूनिफॉर्म circular motion है भाई, उतनी ही स्पीड से घूम रहा है। एक ट्रक वाला है पगला, एक ट्रक वाला पगला है और ऐसे घुमा देता है वो ट्रक को, जब भी टर्न आता है ऐसे घुमा देता है, उसी स्पीड पे घुमा देता है, सुई को नीचे नहीं आने देता, सुई चालीस पे चालीस पे ही घुमा देता है ट्रक को, तो चालीस पे ही घूम जाता है, उसमें क्या दिक्कत है। चालीस पे आप चक्कर लगाते जाओ इसके, लगातार ऐसे अक्षय कुमार बन के घुमाते जाओ इसको, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्पीड चेंज हो ऐसा जरूरी नहीं है, नहीं होती स्पीड चेंज। वेलोसिटी चेंजेस, बिल्कुल सही बात है भैया, वेलोसिटी तो चेंज कर रही है क्योंकि दिशा बदल रही है, बिकॉज डायरेक्शन चेंजेस। मैंने आपसे कहा था क्वेश्चन से ही काफी चीजें हम सीखेंगे, है ना, डायरेक्शन चेंजेस, तो इसलिए बी ऑप्शन एकदम सही है। एक्सेलरेशन रिमेन्स यूनिफॉर्म, ये भी गलत है, ये भी गलत है। एक्सेलरेशन का वैल्यू तो यूनिफॉर्म है लेकिन एक्सेलरेशन की डायरेक्शन तो यहां भी यूनिफॉर्म नहीं है बेटा।
अरे यार यहां तो देख एक्सेलरेशन सेंटर की तरफ होती है, सेंट्रीपिटल, यहां इधर होगी, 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 यहां इधर होगी। एक्सेलरेशन भी तो चेंज कर रही है, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन चेंज नहीं हो रही क्या? हो रही है भाई, टुवर्ड सेंटर है मैं मान गया, लेकिन कभी साउथ है, कभी ये है, कभी ये, कभी ये, कभी ये, कभी कुछ, कभी कुछ, तो ये भी आंसर नहीं है। करिए जरा, चलो मैं करता हूं। क्या कह रहा है, एक पार्टिकल है, है ना, जो सर्कल में मूव कर रहा है of radius 5 centimetre with a constant speed. Constant speed से कर रहा तो भाई ये तो यूसीएम है, ये तो यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION है। और यूनिफॉर्म CIRCULAR MOTION है तो भाई ने एक्सेलरेशन जो पूछी है वो कौन सी होगी, जो एक्सेलरेशन पूछी है वो कौन सी होगी, वो होगी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, है ना, है कि नहीं? तो होगी वो वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है। आप देख लेते हैं वी दिया है कि नहीं दिया, नहीं भाई ने वी नहीं दिया भाई, है ना। तो यहां से दोस्तों हम वी निकाल लेते हैं, माने स्पीड निकाल लेते हैं। स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस कितना है भाई, 5 सेंटीमीटर के हिसाब से कोई डिस्टेंस बनेगा भाई 2 पाई आर, है ना, और आर जो है उसको हम 100 से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका मीटर में आ गया, है ना, 5 सेंटीमीटर है ना, मीटर में आ गया, तो 2 पाई आर डिवाइड बाय टाइम करना, टाइम दे रखा है 0.2, ठीक है, और पाई है साथ में, तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, पॉइंट से 10 ऊपर आएगा, है ना, 2 से 2 कैंसिल हो गया, 10 से 10 कैंसिल हो गया, और 5 अपॉन 10 यानी 0.5 या फिर 5 अपॉन 10 जैसे मर्जी लिख लो, ये आपकी स्पीड आ गई। तो ये स्पीड ही होती है भाई, है ना। तो 0.5 या फिर 5 अपॉन 10 इंटू 5 अपॉन 10 मैंने स्क्वायर कर दिया, और रेडियस नीचे है जो कि कितनी है, 5 सेंटीमीटर है भाई, है ना। तो इसको भी 100 से डिवाइड करेंगे, 100 वापस ऊपर चला जाएगा, 2 0 से 2 0 कट गए, 5 से 5 कट गया, तो 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आंसर है। ये मैच कर रहा है ए से, ये मैच कर रहा है ए से। Horizontal range of a projectile is maximum when the angle, ये देखो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं भाई, बिल्कुल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, बिल्कुल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन। 45 डिग्री अभी अभी बताया मैंने आपको। Maximum range of a gun on horizontal terrain is 16 kilometre. जो मैक्सिमम रेंज है यानी जो आर है, ठीक है, वो 16,000 मीटर या फिर 16 किलोमीटर को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। और मैक्सिमम रेंज बोल रहा है वो, तो मैक्सिमम रेंज तो भाई थीटा कितने पर होगी, 45 डिग्री पर होगी, ठीक है। और आपसे कह रहा है कि हाँ वेलोसिटी कितनी होगी जिससे आपने इसको फेंका होगा, है ना, इनिशियल वेलोसिटी आपसे पूछ रहा है कितनी होगी, ठीक है। तो रेंज का जो फॉर्मूला होता है हमारा, है ना, वो होता है U square sine 2 theta by g, ये होता है फॉर्मूला हमारा, ठीक है ना। तो आपने रेंज तो ले रखी है वो 16,000 ले रखी है, ठीक। यू स्क्वायर आपने फाइंड करना है, वो अभी तक नहीं किया, है ना। साइन 2 थीटा क्या होगा, थीटा को अगर मैं 45 रखूं तो इंटू 2 करके साइन 90 हो जाएगा, साइन 91 होता है, यानी यहां पर तो 1 ही आना है। और जी कितना 10 ले रखा है, बहुत बढ़िया कर रखा है भाई। ये जाएगा इधर, ठीक है, तो यू आ जाएगा अंडर दी रूट 1640, क्योंकि ये वाला जीरो भी ऊपर चला गया ना, एक दो तीन चार, ठीक है, तो हो जाएगा फोर और दो जीरो आ गए फोर हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। तो ये आपका आ गया इनिशियल वेलोसिटी 400 मीटर पर सेकेंड, बी ऑप्शन एकदम सही है। तो बच्चों चलो करिए इस सवाल को, चलिए मैं करता हूं। कह रहे एक बॉय है जिसने स्टोन फेंका है भैया दस मीटर तक फेंक सकता है, मैक्सिमम हाइट जो उसकी दस मीटर है, ठीक है, तो मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज कितनी होगी उसकी? तो यार इसका एक छोटा सा शॉर्टकट है, आपको बताता हूं कि r is equal to twice of h होता है जब भी मैक्सिमम होते हैं दोनों, हाइट भी मैक्सिमम करनी हो रेंज मैक्सिमम करनी हो तो डिराइव करते हैं, छोटी सी डेरिवेशन होती है, उसके बाद आपको ये फॉर्मूला मिलता है, ठीक है। तो मैक्सिमम हाइट कितनी फेंकी है, मतलब ये एच मैक्स होता है बेटा, ऐसे लिखते हैं इसको, है ना, R max is equal to two into H max ऐसे लिखते हैं, ठीक है, वो डबल होती है, तो टू इंटू एच मैक्स कितना भाई, दस है, कितना आ जाएगा, बीस मीटर आ जाएगा, ठीक है, नोट कर लेना इसको आप, काम आता है बड़ा फॉर्मूला ये। चलो मैं करता हूं। एक राइफल है जिसकी मजल वेलोसिटी यानी जिससे बुलेट निकल रही है वो पंद्रह सौ मीटर पर सेकंड है, shoots a bullet at a small target one fifty metre away, how high above the target must the rifle be aimed so that the bullet hits the target. देखो भाई क्या हो रहा है, क्या हो रहा है कि हमने हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी है उसको, ठीक है, कितनी, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ मीटर पर सेकंड की, ठीक है, जिससे वो जाएगी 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 एक डेढ़ सौ मीटर दूर, ठीक है ना, एक डेढ़ सौ मीटर दूर है ना टारगेट पर, एक डेढ़ सौ मीटर दूर एक टारगेट, टारगेट लगा हुआ है, ऐसे कहीं टारगेट है वो, मान लो इधर कहीं टारगेट है, ठीक है ना, इधर कहीं टारगेट है वो, है ना, उस पर जाकर के वो स्ट्राइक करनी चाहिए, है ना। लेकिन अगर आपने उसको बिल्कुल सीधा मारा है, बिल्कुल सीधा मारा है और टारगेट के सामने रख करके मारा है, तो वो कहीं नीचे जाके गिरेगा, है ना। तो ये एक एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट है जो कि ये बुलेट ट्रेवल कर जाएगी, क्योंकि नीचे जा रही है ना भाई वो, है ना, धीरे धीरे नीचे जाएगी ना यार, तो वो एक्स्ट्रा डिस्प्लेसमेंट ये जो है वो चल जाएगी, जो कि अपने को चाहिए नहीं थी। एक वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट इसको मिल रही है जो अपने को चाहिए नहीं थी, तो इस वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट को आ, कितना ऊपर करना पड़ता, कितना ऊपर मारे इसको, है ना, यहां से कितना ऊपर मारे, तो एक्स ऊपर मारते हैं, एक्स ऊपर मारते हैं ताकि वो एक्स ट्रेवल करके सीधा कहां लगे, टारगेट पे लगे, क्योंकि भाई टारगेट पे मार रहे हैं तो एक्स नीचे लग रही है, है ना, तो एक्स ऊपर मारेंगे तो टारगेट पे लगेगी, सीधी सी बात है, है ना। तो जितनी वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट ये कर रही है वो कितनी है वो निकालना है आपने, ठीक है ना। मुझे एक बात बताओ, वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट करवाने के लिए, ध्यान से सुनना, वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट करवाने के लिए क्या हमने अपनी मर्जी से कोई वर्टिकल वेलोसिटी दी थी इसको? नहीं दी थी सर। हमने तो कौन सी वेलोसिटी दी थी, हॉरिजॉन्टल दी थी, हमने तो वर्टिकल दी नहीं थी। लेकिन वर्टिकल आई ना, कौन लाया, ग्रेविटी लाई। जो ग्रेविटी नीचे की तरफ लगे जा रही है, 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 है ना, वो इसको लेकर के आई और यहां टारगेट की जगह पर यहां टारगेट लगा इसको जाकर के, गोली का टारगेट यहां बना, बनना यहां चाहिए था, बना यहां। तो इस वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? इस वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है वो है ग्रेविटी, है ना। तो हमको डील करना पड़ेगा वाई एक्सिस से, ना कि एक्स एक्सिस से, ठीक है ना। तो अपने को वाई एक्सिस से मतलब है, ना कि एक्स एक्सिस से कोई मतलब हो, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम यहां पर हम यहाँ पर y में डिस्प्लेसमेंट लिखते हैं, यानी S Y is equal to U Y T plus half A Y T का स्क्वायर, है ना। ये तरीका होता है वाई एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट लिखने का। S is equal to U T plus half A T square लिख रहा हूँ मैं, है ना, मोशन लिख रहा हूँ। तो जो एस वाई है वो अपना एक्स है, है ना, जो नीचे चलिए इसको वाई ले लो आप, इसको वाई ले लो, कितना वाई नीचे हुआ है यही निकालना है आपने, है ना। तो y is equal to, ये यू वाई तो था ही नहीं, तो ये तो पार्ट जीरो है, प्लस हाफ वाई डायरेक्शन में एक्सेलरेशन कितनी होती है, टेन होती है, है ना। और टाइम आपके पास नहीं है, टाइम आपके पास नहीं है, तो आपने टाइम निकालना है बेसिकली, है ना। अच्छा एक बात बताओ, टाइम उतना ही होगा जितने में वर्टिकल वेलोसिटी चली है और जितने में हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी चली है, डेढ़ सौ मीटर। सही बात है भाई, सही बात है बिल्कुल। अगर ये 1500 मीटर पर सेकंड से हमने हॉरिजॉन्टली फायर किया है तो यार इसने ये रेंज भी तो कवर करी है, है ना, ये भी तो टाइम लगा ना कुछ, तो वो टाइम और ये टाइम दोनों सेम ही तो होंगे। वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट का टाइम और हॉरिजॉन्टल मोशन का टाइम दोनों सेम ही तो होंगे, तभी तो ऑब्जेक्ट यहाँ पहुँचा है, है ना। तो हमें काम करते हैं, जो हमको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स दिए हैं ना, उनकी हेल्प से हम टाइम निकाल लेते हैं। उस टाइम को उठा के हम वहाँ रख देंगे, वाई निकल के आ जाएगा। देखो जरा, यहाँ हम लगाएँगे speed is equal to distance upon time. क्यों सर हमने यहाँ पर ये क्यों नहीं लगाया? तो ये लगा के देख लो, लो ये लगा के देख लेते हैं। क्या लगाऊँ भाई? S X is equal to U X T plus half A X T square. मुझे एक बार बताओ, क्या एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन है? क्या एक्स एक्सिस के अलोंग कोई एक्सेलरेशन है? नहीं है भाई। तो एक्स वाला पार्ट हो गया जीरो, या पूरा पार्ट खत्म हो गया, यानी एस एक्स निकल के आ गया you x into T. ये क्या लिखा है? Distance is equal to speed into time ही तो लिखा है। ये distance is equal to speed into time ही तो है, क्या दिक्कत है? डिस्टेंस कितना है भाई? डेढ़ सौ। स्पीड कितनी है हॉरिजॉन्टल वाली? You x में स्पीड कितनी है? पंद्रह सौ इंटू टी, तो टाइम निकल के आ जाएगा डेढ़ सौ बटा में पंद्रह सौ, ठीक है। ये कटेगा तो वन बाय टेन, और वन बाय टेन होता है जीरो पॉइंट वन सेकेंड्स, ठीक है। कितना आएगा? जीरो पॉइंट वन सेकंड। इस जीरो पॉइंट वन सेकंड को उठा के मैं रखता हूँ तो मेरा वाई निकल के आ जाएगा, क्योंकि टाइम तो सेम होगा ना यार, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस चलने का और वर्टिकल डिस्टेंस चलने का तो टाइम सेम ही होगा, तभी तो वहाँ पहुंचेगा, ठीक है ना। तो इसलिए half into ten into zero point one है, ठीक है। तो zero point one into zero point one, point हटा, पॉइंट हटा, फाइव आ गया, फाइव अपॉन हंड्रेड, ठीक है। ये मीटर में, अच्छा सेंटीमीटर में निकालना है क्या, है ना, तो फोर पॉइंट नाइन हो गया सीधा सीधा, है ना, क्योंकि ये फाइव सेंटीमीटर हो गया ना भाई, ये मीटर में निकल रहा है, मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे हंड्रेड से हंड्रेड कट जाएगा, तो पाँच सेंटीमीटर। अब, अब ये टेन ना लेकर के इसने नाइन पॉइंट एट लिया होता तो फोर पॉइंट नाइन आता, तो क्लोज आंसर को भी आप टिक मार सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो बी ऑप्शन इसका एकदम सही है। A motor vehicle is moving on a circle with a uniform speed. The net acceleration of the vehicle is towards the center of the circle. बस और कहीं नहीं होगा, और कहीं नहीं होगा, सिर्फ टुवर्ड्स द सेंटर होगा, क्योंकि एक यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है और यूनिफॉर्म स्पीड के अंदर सिर्फ एक ही एक्सेलरेशन होती है, कौन सी? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, जो कि टुवर्ड्स द सेंटर लगती है, ठीक है। और away from the centre along the radius नहीं, perpendicular to the radius along the velocity ये भी नहीं होगी, ये रेडियस के परपेंडिकुलर वेलोसिटी की तरफ लग रही है, ऐसा नहीं हो रहा। ये टेंजेंशियल वाली होती है भाई, ये वही होती है टेंजेंशियल वाली, जो कि यहां नहीं है, ठीक है ना। तो आई होप बेटा ये लेक्चर आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगा अपने कॉन्सेप्ट्स को ब्रशअप करने के अंदर, है ना, और आपकी कुछ कुछ प्रैक्टिस हो गई होगी, है ना। एक बार ये पूरा थोरो सेशन कर लेने के बाद, यानी पूरी फिजिक्स को एक बार कंप्लीट कर लेने के बाद हम MCQ series को लेकर के आएंगे, है ना, और उसको भी पूरे धड़ल्ले से बढ़िया तरीके से आकर के डिस्कस करेंगे आपके बीच में, ठीक है ना। तो तब तक के लिए प्यार बनाते रहिए। चलिए मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए take care, tata, bye bye, जय हिंद।